हेलो दोस्तों, Let'sCrackit की मैगजीन एनालिसिस सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है। और kurukshetra जो मैगजीन है आपकी june 2022 की, वो यहाँ पर आप लोगों के सामने है। इसका जो टॉपिक है वो है रूरल टूरिज्म। रूरल टूरिज्म के ऊपर ये मैगजीन जो है वो उठाई गई है। अब पूरी मैगजीन के अंदर रूरल टूरिज्म के बारे में बताया गया है, तो ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे और आर्टिकल्स को इग्नोर करने की भी कोशिश करेंगे। जितने काम के हैं सिर्फ उतने ही देखेंगे। एक आर्टिकल अगर रूरल टूरिज्म के ऊपर देख लिया तो दूसरे को सिर्फ उतना देखेंगे जितना उसमें से एक्स्ट्रा पॉइंट्स निकलते हैं। मार्केट वैल्यू बाईस रुपये है। आपको इसकी ओरिजिनल PDF Telegram चैनल पर मिल जाएगी और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाकर के आप उसको एक्सेस कर सकते हो। इंग्लिश में भी है और हिंदी में भी है, दोनों भाषाओं में ये जो पत्रिका है वो आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो वहाँ से आप इसको उठाइएगा और हिंदी में उसको देख सकते हो। वैसे तो यहाँ पर अगर एनालिसिस देखोगे तो छोटा ही रहेगा, ज़्यादा बड़ा नहीं खींचेंगे इसको, ओके, क्योंकि ये पहला आर्टिकल है जैसे, और ये जो दूसरा आर्टिकल है, दोनों के दोनों आर्टिकल सेम है, सिर्फ एक स्कीम का अंतर है, उसको देख लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आगे चलेंगे और ये एडिटोरियल इग्नोर कर सकते हो, इसमें किसी काम का कुछ नहीं, जो चीज़ें हैं पहले आर्टिकल से निकल करके आएंगी। Rural tourism India's incredible tourism destination. तो टूरिज्म अलग अलग तरीके का होता है, मेडिकल टूरिज्म हो सकता है, स्पिरिचुअल टूरिज्म हो सकता है, ऐसे ही रूरल टूरिज्म भी यहाँ पर होता है। रूरल एरिया में जाके रूरल एरिया को एक्सपीरियंस करना, वो होता है आपका rural tourism, okay, in simple language अगर हम बात करें तो। अब इंट्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से इंडिया का आपको पता है कि इंडिया ओल्डेस्ट सिविलाइजेशंस में से आती है और यहाँ पर जो कल्चरल एक्सपीरियंसेस हैं वो भी ज़्यादा हैं, डाइवर्सिटी भी काफ़ी ज़्यादा देखने के लिए मिलेगी, हेरिटेज भी रिच है और साथ ही साथ अट्रैक्शंस भी बहुत ज़्यादा हैं। स्नो कैप्ड हिमालयाज़ हैं हमारे पास, रेन, अ, जो फॉरेस्ट हैं वो भी हमारे पास हैं, ए-, एरिया भी दिया गया है इंडिया का, वो भी काफ़ी ज़्यादा है और साथ ही साथ दुनिया की सातवीं बड़ी कंट्री के रूप में है। एशिया से अलग है, माउंटेन के द्वारा, सीज के द्वारा आपको मिलेगा कि ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी इसकी अपनी है। साउथ एशिया का एक इंपॉर्टेंट पार्ट बन जाता है। रिमार्केबल टूरिज्म डेस्टिनेशंस इंडिया के अंदर में मौजूद हैं जो कि विजिटर्स को एक तरीके का अलग ही एक्सपीरियंस देते हैं जो कि कहीं और आपको नहीं मिलेगा। इंडिया के अंदर जो हेरिटेज रिसोर्सेज हैं उनकी भी वैरायटी आपको मिलेगी, crafted hundreds of years of ago. तो इंडिया का जो हेरिटेज है वो काफ़ी पुराने समय से जो है वो उभरता हुआ आ रहा है और ये एक तरीके से ह्यूज हेरिटेज साइट्स जो हैं वो यहाँ पर क्रिएट करता है, जो कि जो विजिटर्स हैं उनको स्पेशल एक्सपीरियंस देती है, स्पेशली अंडमान निकोबार है या लक्षद्वीप जैसे सी बीचेज हैं वहाँ पर। तो टूरिज्म के अंदर कई फ़ायदे हैं टूरिज्म के, आपको लिखने के लिए आ सकता है। जैसे इससे इकोनॉमिक बेनिफिट तो होते ही हैं, सोशल, कल्चरल, एजुकेशनल और साथ ही साथ पॉलिटिकल डेवलपमेंट भी टूरिज्म की वजह से यहाँ पर होता है। टूरिज्म की वजह से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर मिलते हैं, रैपिड ग्रोथ मिलती है, नई अपॉर्चुनिटीज़ इंक्रीज यहाँ पर होती हैं और जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो स्किल्ड भी हो सकती हैं और ट्रेंड मैनेजर्स भी हो सकती हैं, जैसे कि सेमी स्किल्ड, ठीक है, क्योंकि टूरिस्ट होटल्स यहाँ पर बनेंगे तो स्किल और सेमी स्किल दोनों तरीके के वर्कर्स की यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी।
तो टूरिज्म जो है वो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक सेक्टर बन जाता है कंट्रीज लाइक इंडिया के लिए, जो कि नेशनल इनकम को जनरेट करता है और साथ ही साथ हाई एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी यहाँ पर क्रिएट करता है। तो it has become the country's fastest growing service industry. तो इंडिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग सर्विसेज इंडस्ट्री बन चुका है कौन? टूरिज्म। और इसके अंदर जो पोटेंशियल है वो काफ़ी ज़्यादा है, जिससे इसका और ज़्यादा एक्सपेंशन एंड डाइवर्सिफिकेशन भी यहाँ पर किया जा सकता है। तो टूरिज्म से कैसे इकोनॉमिक ग्रोथ को हम हासिल कर रहे हैं उसके लिए अलग अलग स्कीम चली हुई हैं। जैसे पहली स्कीम है Swadesh Darshan scheme, ministry of tourism की स्कीम है ये। और इस स्कीम के अंदर बेसिकली जो थीमेटिक सर्किट्स हैं वो यहाँ पर डेवलप किए जा रहे हैं। तो थीमेटिक सर्किट किस स्कीम के अंदर में डेवलप हो रहे हैं, तो ये हो रहे हैं स्वदेश दर्शन स्कीम के अंदर। और ये किस की स्कीम है, तो वो है आपकी मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की स्कीम। तो इसमें जो है वो बेसिकली अगर हम बात करें तो थीमेटिक सर्किट बनाए जा रहे हैं। थीमेटिक सर्किट जो है एक पर्टिकुलर थीम को दिखाते हुए यहाँ पर होंगे। एग्जाम्पल के तौर पर देखें तो north east circuit, north east circuit के अंदर नॉर्थ ईस्ट के जितने भी घूमने वाले इलाके हैं टूरिज्म के रिलेटेड, वो सारे के सारे जो एरियाज़ हैं उन सबको कनेक्ट किया जाएगा। और उसके लिए एक स्पेशल जो है वो आपकी कह सकते हैं कि ट्रेन वगैरह है या फिर सर्विसेज हैं वो शुरू की जाएंगी जो कि सारे एरियाज़ को घुमाएंगी। That is called north east circuit. ऐसे ही बुद्धिस्ट सर्किट हैं, गौतम बुद्ध से रिलेटेड जितने भी प्लेसेस हैं उन सभी को जोड़ करके बुद्धिस्ट सर्किट बनाया जाएगा। ऐसे ही हिमालय में जितने भी घूमने वाले इलाके हैं वो सबको जोड़ करके सर्किट बनाया जाएगा। ऐसे ही कोस्टल सर्किट है, कृष्णा सर्किट है, डेजर्ट सर्किट है, ट्राइबल सर्किट है, इको सर्किट है, वाइल्ड लाइफ सर्किट है, जिसमें जो इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं जिनको घूमना जरूरी है इंडिया के अंदर, उन सभी को कनेक्ट किया जाएगा। रूरल सर्किट है, रूरल एरियाज़ के अंदर जो कुछ एरियाज़ हैं उनको कनेक्ट किया जाएगा। अभी सब काम छोटे छोटे स्तर पर है लेकिन इसको बड़ा किया जाएगा। स्पिरिचुअल सर्किट है, लाइक बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ की ब्यूटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, जैसे एक्चुअली आप बीचेस की बात कर सकते हो, ठीक है, वो सब स्पिरिचुअल सर्किट के अंदर में डाले जाएंगे। रामायण सर्किट है, भगवान राम से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं उनको रामायण सर्किट के अंदर रखा जाएगा। हेरिटेज सर्किट है, सूफी सर्किट है, तीर्थंकर सर्किट है, राइट। तो ये सारे सर्किट जो हैं वो इस तरीके से डेवलप हो रहे हैं। तो ये बहुत सारे इस तरीके के स्टेप हैं जो यहाँ पर लिए जा रहे हैं जिससे टूरिज्म को सस्टेनेबल वे में जो है वो प्रमोट किया जा सके। और इसके लिए स्वदेश दर्शन स्कीम तो है ही, उसी के साथ साथ प्रसाद स्कीम भी यहाँ पर जो है वो शुरू की गई है जो कि टूरिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर को भी यहाँ पर बढ़ावा देगी। और इसके अंदर जो बहुत सारी सेंट्रल मिनिस्ट्रीज़ हैं, डिपार्टमेंट हैं, स्टेट गवर्नमेंट्स हैं या अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं, वो सब साइट्स को यहाँ पर बेसिकली आपका निकाल करके लाते हैं कि हाँ ये सत्रह आइकॉनिक साइट्स हैं इन द कंट्री जो कि डेवलपमेंट के लिए यहाँ पर उठाई गई हैं। तो प्रसाद स्कीम बेसिकली जो है वो आपका स्पिरिचुअल टूरिज्म को बढ़ाने के लिए यहाँ पर मदद करेगी। इसके अंदर जो रिलीजियस हेरिटेज साइट्स हैं उनको डेवलप किया जाएगा। ओके, और स्वदेश दर्शन के अंदर मैंने आपको बताया कि इसके अंदर जो थीमेटिक पर्सपेक्टिव है उसको लिया गया है। तो यहाँ पर इस दो स्कीम के अलावा और स्कीम है, जैसे कि एडोप्ट अ हेरिटेज जो पोर्टल है यहाँ पर जो है वो, वो बेसिकली स्कीम चलाई है दैट इज कॉल्ड अपनी धरोहर अपनी पहचान प्रोजेक्ट। इसका एम ये है कि जो विजिटर्स हैं उनके लिए फैसिलिटीज़ को इम्प्रूव किया जाए और उन फैसिलिटीज़ को मेंटेन किया जाए हेरिटेज साइट के अंदर। एडोप्ट हेरिटेज का मतलब है कि कोई भी है, कोई कंपनी हो सकती है, कोई इंडिविजुअल हो सकता है, कोई एनजीओ हो सकता है, वो एक पर्टिकुलर हेरिटेज साइट को एडोप्ट कर ले और उस हेरिटेज साइट पर पूरा का पूरा डेवलपमेंट आपको जो है वो विजिटर सेंट्रिक यहाँ पर करना है। और विजिटर सेंट्रिक जब डेवलपमेंट हो जाएगा तो वहाँ से अपना प्रॉफिट निकालो और वो आप वापस जो है वो गवर्नमेंट को दे दो। तो ये आपका एडोप्ट हेरिटेज जो है वो इस तरीके से यहाँ पर वर्क करेगा। ये चीज़ें ज़रूरी हो जाती हैं। इसके बाद चौथा जो इनिशिएटिव है वो है आपका e e visa for nationals. 170 countries के लिए जो ई वीज़ा है वो यहाँ पर ओपन किया जाएगा। Specially e visa for tourism यहाँ पर वो खोला गया है। ओके, ऐसे ही आपके टूरिस्ट वीज़ाज हैं या फिर ई बिजनेस वीज़ाज हैं। मेडिकल अगर आप टूरिज्म के लिए आ रहे हो तो that is called e medical visa है। ओके, ई कॉन्फ्रेंस वीज़ा है। ये सब इस तरीके के स्पेशल वीज़ा जो हैं वो भी यहाँ पर ओपन किए जाते हैं। तो इसी में आपका ई टूरिज्म वीज़ाज भी इन्वॉल्व हो जाते हैं जो कि टूरिज्म को प्रमोट यहाँ पर करेंगे। पांचवा प्रोग्राम जो है वो ये है कि नीति आयोग भी बहुत सारे होलिस्टिक डेवलपमेंट के इनिशिएटिव ले रहा है और स्पेशली जो आइलैंड्स हैं उनके डेवलपमेंट के लिए वर्क कर रहा है, क्योंकि आइलैंड भी एक तरीके से जो आपको स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर उपलब्ध कराते हैं कंट्री के अंदर। तो इस तरीके से जो नीति आयोग है वो इसको डेवलप करेगा। इसके लिए final site potential development report जो है वो तैयार की गई है और ये रिपोर्ट जो है वो चार आइलैंड जो कि अंडमान एंड निकोबार में है, जिनका नाम भी दिया गया है, like Smith island, Ross, Long और एवेज आइलैंड है। ऐसे ही पांच आइलैंड हैं लक्षद्वीप के अंदर, नेमली मिनिकोय है या बंगाराम है या फिर आपका तिन्नकारा है, चेरियाम है और सुहेली आइलैंड है। ये पांच आइलैंड यहाँ पर हो गए। तो चार और पांच इन नौ आइलैंड्स को डेवलप करने का काम नीति आयोग अपना साइट पोटेंशियल डेवलपमेंट रिपोर्ट के अंदर में इन्होंने डाला और इन्होंने कहा कि टूरिज्म बेस्ड प्रोजेक्ट इन सभी आइलैंड पर जो है वो लॉन्च किए जाएंगे जो कि अंडमान एंड निकोबार के हैं, लक्षद्वीप के हैं और इस तरीके से डेवलपमेंट हो पाएगा किस चीज़ का, कोस्टल सर्किट का। कोस्टल सर्किट के अंदर ये सारे आइलैंड, लॉन्ग आइलैंड है, रोस स्मिथ है, नील है, हैवलॉक आइलैंड है, या फिर आपका ये बारातांग वाला जो आइलैंड है ये है, या फिर पोर्ट ब्लेयर है, इन सबको डेवलप किया जाएगा और इस तरीके से एक coastal thematic circuit Swadesh Darshan scheme के अंदर में ही ये चलाया जाएगा। तो ये जो कोस्टल एरिया में इस काम को कर रहा है नीति आयोग, बाकी सभी जगहों पर मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म अलग अलग जो बेसिकली डिपार्टमेंट है, मिनिस्ट्रीज है, उनके साथ में मिलकर के चला रही है। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखना। इसके अलावा जो लक्षद्वीप है वहाँ पर इको टूरिज्म का बहुत ही ज़्यादा पोटेंशियल यहाँ पर है। ओके, इको टूरिज्म काफ़ी बढ़ सकता है और साथ ही साथ फिशरीज़ का पोटेंशियल तो है ही है। इंडिया जो है वो एज अ रोल मॉडल बन चुका है for the eco tourism. Eco tourism basically ecology के एक्सपीरियंस के लिए आप टूरिज-, टूरिज्म के लिए आ रहे हो, ठीक है। आपको ये सब नहीं देखना ताजमहल वगैरह, आपको जो बेहतरीन नेचर है उसको यहाँ पर जो है वो एक्सपीरियंस करना है, तो that is called eco tourism. Okay, तो इसके लिए इको टूरिज्म के लिए लक्षद्वीप है, इसको फोकस किया जा सकता है। और साथ ही साथ जो, अ, फिशरीज़ का पोटेंशियल है, अब ये इकोनॉमी वर्सेज एनवायरनमेंट का इशू यहाँ पर आ गया, तो सस्टेनेबल फिशरीज़ को अगर हम अलाउ करेंगे तो बायोडाइवर्सिटी को खतरा नहीं होगा, जिससे इको टूरिज्म भी मजबूत रहेगा। तो इसीलिए फिशरीज़ को भी मेंटेन रखना है और साथ ही साथ इको टूरिज्म को भी प्रमोट करना है, तो इस तरीके से चीज़ें यहाँ पर मिलेंगी। अब वहाँ पर बहुत सारे इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं। अब टूरिस्ट आएगा, अगर वहाँ इंटरनेट नहीं हुआ तो वहाँ टूरिस्ट क्यों जाएगा, तो इंटरनेट के लिए ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी है, एयरपोर्ट एक्सपेंशन किया जा रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड किए जा रहे हैं, वाटर विलास जो है वो तैयार किए जा रहे हैं, ठीक है, आइलैंड वगैरह पर। तो ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी। इसके अलावा लार्ज स्केल सीवेड कल्टीवेशन के अटैम्प्ट जो हैं वो फिशरीज सेक्टर को मॉडर्नाइज करने के लिए किए जा रहे हैं, जिससे जो ऑर्गेनिक कोकोनट ऑयल है या कोयर है उसका भी प्रोडक्शन जो है वो यहाँ पर बढ़ेगा। नेशनल पार्क भी इको टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट बन जाते हैं, जिससे बायोडाइवर्सिटी मेंटेन रहती है, इकोसिस्टम यहाँ पर सपोर्ट होता है। तो नेशनल पार्क जो है वो इंडियन इकोनॉमी को एक मेजर बूस्ट यहाँ पर दे सकते हैं, जो कि नेचर बेस्ड टूरिज्म को प्रमोट करेंगे या इको टूरिज्म को प्रमोट करेंगे। और इसके जो इकोनॉमिक बेनिफिट हैं वो तो अलग होंगे ही। टूरिज्म के कारण कल्चरल इंटरेक्शन बढ़ता है, दूसरी कंट्रीज़ के लोग आते हैं तो वो इंडिया से प्रभावित होते हैं और इंडिया में जो रीजनल कोऑपरेशन है वो यहाँ पर बढ़ता है। इससे सॉफ्ट पावर भी इंडिया की बढ़ती है, ठीक है भाई। सॉफ्ट पावर क्या होती है, एक तो यहाँ पर आप स्ट्रेटजिक पावर को यूज़ करते हो, ठीक है, लाइक डिफेंस वगैरह का यूज़ करके ये सब चीज़ें। सॉफ्ट पावर में आप जो है वो इस तरीके के ही काम करते हो कि लाइक टूरिज्म को प्रमोट करके किसी के हृदय को जीत लेना, this is called soft power. तो सॉफ्ट पावर के द्वारा टाइज जो हैं वो बनाए जाते हैं। स्पेशली इंडिया जो है वो साउथ ईस्ट एशिया के साथ सॉफ्ट पावर के रूप में ही यहाँ पर वर्क करता है। लाइक कंबोडिया है या वियतनाम जैसी कंट्रीज़ हैं, वहाँ पर सॉफ्ट पावर हमारी ज़्यादा जो है वो वर्क करती है स्ट्रेटेजिक पावर की तुलना में। तो ये जो चीज़ें हैं वो आपकी निकल के आती हैं और ट्रैवल टूरिज्म इंडस्ट्री इस सॉफ्ट पावर को और ज़्यादा बढ़ा सकती है। इसके अंदर इकोनॉमिक ग्रोथ का पोटेंशियल है 3.5% की दर से ये यहाँ पर आपकी बढ़ा सकती है इकोनॉमी को। 2019 में ग्रोथ रेट 2.5% यहाँ पर दिखे। सेक्टर ग्लोबल जीडीपी में 10% तक यहाँ पर कंट्रीब्यूट करता है और लगभग देख सकते हो कि 300 मिलियन से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट भी यहाँ पर उभर करके आता है। ग्लोबल सर्विसेज एक्सपोर्ट्स के अंदर में 27% का कंट्रीब्यूटन भी ये यहाँ पर देता है, कंट्रीब्यूशन भी यहाँ पर देता है। तो इसके साथ साथ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। Tourism sector foreign exchange reserve को भी कंट्री के अंदर लाता है। भाई लेट से चाइना के लोग यहाँ पर आएंगे तो चाइना की करेंसी इंडिया के अंदर आएगी, तो इससे फॉरेन एक्सचेंज के रिजर्व जो हैं वो कंट्री के अंदर आते हैं। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ती हैं both in the formal informal दोनों तरीके के सेक्टर में। 2019 में सेक्टर जो है वो टोटल एम्प्लॉयमेंट में 8.8% कंट्रीब्यूट करता था, टोटल एक्सपोर्ट में 5.8% कंट्रीब्यूट करता था और जीडीपी में 6.9% कंट्रीब्यूट करता था।
हाउएवर सेक्टर अब जो है वो जीडीपी में 4.7% कंट्रीब्यूट करता है, टोटल एम्प्लॉयमेंट में 7.3% कंट्रीब्यूट करता है और टोटल एक्सपोर्ट्स में 2.5% कंट्रीब्यूट करता है। फैक्ट ये है कि सर्विस सेक्टर जो है वो टोटल मिलाकर के इंडियन इकोनॉमी में 55% कंट्रीब्यूट करता है। Make the tourism industry even more crucial कि ये इकोनॉमिक ग्रोथ इस टूरिज्म इंडस्ट्री से हासिल की जा सकती है। ये सब डाटा पर ध्यान मत दो, बस ये समझो कि टूरिज्म इंडस्ट्री का महत्व कितना है, क्योंकि क्वेश्चन का महत्व काफ़ी कम है। रूरल टूरिज्म के ऊपर क्वेश्चन आया तो जीएस पेपर 3 में पूछ सकता है, ठीक है, जीएस पेपर 3 में ही ज़्यादा चांसेस बनते हैं क्वेश्चन निकलने के इस तरीके का, और वो भी चांसेस जो हैं 50% से ज़्यादा नहीं है, तो इसीलिए उतना ही पढ़ो जितना काम का है। बाकी प्रीलिम्स में कभी कभार स्कीम निकल आई तो वो बात अलग है। तो ये सब कल्चर है बहुत सारी, और उसके बावजूद भी इंडिया का जो इंटरनेशनल टूरिज्म मार्केट में उसका उसमें शेयर कितना है, सिर्फ 1.2%। स्पेन में सबसे ज़्यादा लोग जाते हैं तो शेयर 5.7% है, यूएसए में 5.4% शेयर है, चाइना का पूरी ग्लोबल, अ, जो टूरिज्म मार्केट है उसमें काफ़ी बड़ा शेयर है, जबकि इन लोगों के पास जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वो भी कम है। इंडिया के अंदर 40 वर्ल्ड हेरिटेज साइट होने के बावजूद भी इंडिया का इंटरनेशनल टूरिज्म मार्केट में शेयर कम है। तो एक पॉइंट यहाँ से प्रीलिम्स के लिए भी ये ध्यान में रखना। तो इन सब के बावजूद इसको बढ़ाने की ज़रूरत है। जी हाँ, बढ़ाने की ज़रूरत है। हम सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीके के टूरिज्म पर फोकस नहीं कर सकते, हमको निशे टूरिज्म बढ़ाना पड़ेगा, हमको वेलनेस टूरिज्म है, एडवेंचर टूरिज्म है, स्पिरिचुअल टूरिज्म है, मेडिकल टूरिज्म है, इन सबको बढ़ाना पड़ेगा। डोमेस्टिक और इंटरनेशनल टूरिस्ट दोनों यहाँ पर आएँ, उसके लिए इसको बढ़ाना पड़ेगा। इंपॉर्टेंस क्या है भाई? इंपॉर्टेंस हमने डिस्कस किया कि इकोनॉमिक ग्रोथ यहाँ पर जो है वो हासिल होगी, ओके, उसकी वजह से बहुत सारे जो कंट्रीज़ हैं वो टूरिज्म के पोटेंशियल को यूटिलाइज कर पाएंगे। टूरिज्म के अंदर large scale productive employment generate करने का एक पोटेंशियल यहाँ पर है, जिससे स्किल से लेकर के सेमी स्किल दोनों तरीके की जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हासिल होंगी। इसके जरिए टूरिज्म जैसे जैसे ग्रो होता रहता है, डाइवर्सिफाइड होता रहता है, इकोनॉमिक सेक्टर्स में फास्टेस्ट ग्रोथ देखने के लिए मिल सकती है। भाई टूरिज्म सेक्टर को अगर मजबूत करोगे तो सिंपल सी बात है कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट भी यहाँ पर होगा, यानी कि मल्टीप्लाई इफेक्ट देखने के लिए यहाँ पर मिलेंगे टूरिज्म इंडस्ट्री को डेवलप करने के। तो इस समय अगर हम बात करें, contemporary tourism is intricately related to the economic growth, social economic development, लेकिन प्रेजेंटली जो टूरिज्म है उसको हम कमर्शियल वॉल्यूम यानी कि ऑयल एक्सपोर्ट है या फिर फूड आइटम्स है, ऑटोमोबाइल्स है, इन सब की उसके भी हिसाब से यहाँ पर देखते हैं। Tourism has grown to be a one of the essential participants in the international trade. ठीक है, हर क-, किसी ना किसी तरीके से टूरिज्म हो ही रहा है, ट्रेड भी कर रहे हो तो टूरिज्म हो रहा है। And one of the primary source of income developing countries के लिए टूरिज्म ही यहाँ पर जो है वो बना हुआ है। ऑलराइट, तो ये सब कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए।
अब यहाँ बोल बच्चन नाम की कोई कई सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि इकोनॉमिक इंजन है, ठीक है, ये बात हमने डिस्कस की, ड्राइव करेगा ग्रोथ को, ठीक है, बिल्कुल सही है, साथ ही साथ एम्प्लॉयमेंट भी हासिल होगा। क्या हमने ये पढ़ नहीं लिया अभी तक? पढ़ लिया ना, बस। तो पूरी मैगजीन इसी तरीके से लिखी हुई है, तो आगे चीज़ों को इग्नोर करना हम शुरू करेंगे। इससे आपकी कल्चरल लीजेसी भी क्रिएट होगी, इंटरनेशनल पीस और साथ ही साथ एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी भी यहाँ पर हासिल होगी। ओके, उसके बाद अगर हम बात करें तो इन इंडिया टूरिज्म जो मोस्टली रेस्ट्रिक्टेड है वो ये है कि कुछ ही ट्रेडिशनल सिटीज़ में लोग घूमने के लिए आते हैं या कुछ ही हिस्टोरिकल आर्किटेक्चर या कल्चरल इंटरेस्ट के लिए लोग यहाँ पर आते हैं। तो इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी के कारण ये चीज़ें हो सकती हैं, या लोगों को उसके बारे में पता नहीं तो कम्युनिकेशन की कमी यहाँ पर हो सकती है, या बहुत सारे एरियाज़ हैं जो अनएक्सप्लोर्ड रह गए हैं, वहाँ पर टूरिज्म नहीं हो पा रहा। तो ऐसी लोकेशन और ज़्यादा उभार करके लानी चाहिए ताकि वहाँ पर टूरिज्म को प्रमोट यहाँ पर किया जा सके। ओके, तो इस सब के लिए एक होलिस्टिक स्ट्रेटजी की ज़रूरत पड़ेगी, एक कंसिस्टेंट पॉलिसी के एग्जीक्यूशन की ज़रूरत पड़ेगी, स्पेशल प्लानिंग की, फाइनेंशियल सपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी जो कि स्टेट्स और सेंटर्स को यहाँ पर दिया जाए, जिससे टूरिज्म इंडस्ट्री को बढ़ावा दिया जा सके। तो स्पेशल फोकस किस चीज़ पर होना चाहिए? रूरल टूरिज्म पर। अब हमारी सारी समस्याएँ रूरल टूरिज्म ही सोल्व कर सकता है। तो टूरिज्म इंडस्ट्री लगातार बढ़ रही है, गवर्नमेंट ने भी कई सारे इसके ऊपर जो है वो इनिशिएटिव लिए हैं। तो इसी चीज़ में जो रूरल एरियाज़ हैं वो हमारी मदद करेंगे। अभी तक हमने रूरल टूरिज्म के बारे में बात नहीं की है। इंडिया का जो रूरल हार्टलैंड है वो काफ़ी ज़्यादा अनएक्सप्लोर्ड यहाँ पर रह गया है, ठीक है। उसके अंदर काफ़ी मतलब एक तरीके से वो टूरिज्म के क्षेत्र में काफ़ी कुछ कर सकता है, पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन उतना ज़्यादा अनएक्सप्लोर्ड ही ये रह गया है। With its different lifestyle focusing on art या क्राफ्ट, कल्चर और नेचुरल हेरिटेज, ये रूरल एरिया के कोर आपको मिल जाएंगे। इन्हीं के बेस पे एक रूरल टूरिज्म जो है वो टिका हुआ है। कंट्री की जो टूरिज्म इंडस्ट्री है उसमें ग्रोथ तो काफ़ी ज़्यादा हुई है, बट रूरल टूरिज्म के अंदर जो फुल अटेंशन है वो नहीं दिया गया। रूरल एरियाज जो हैं वो आपके काफ़ी कुछ ऑफर करते हैं रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड को। रूरल इंडिया जो कि रिच है आर्ट, क्राफ्ट, कल्चर के अंदर, टूरिस्ट हॉटस्पॉट के रूप में बनने का काफ़ी बड़ा पोटेंशियल उसके अंदर मौजूद है। इफ रूरल टूरिज्म को उभारा गया, उसके कंसेप्ट को यहाँ पर उभारा गया जो कि डेवलप्ड वर्ल्ड में भी है, डेवलपिंग कंट्रीज़ में भी हैं, तो आपको मिलेगा कि कई लोगों की जो ट्रेडिशनल वेज ऑफ लाइफ हैं, आर्ट हैं, क्राफ्ट हैं, उनके बारे में लोगों को पता चलेगा। उस सबको देखते हुए रूरल इंडिया में विजिट्स जो हैं वो बढ़ेंगी। तो इस सब के लिए मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने डिज़ाइन किया है रूरल टूरिज्म को as one of the niche tourism sector for growth in the country. The ministry उसने डेवलप किया एक draft national strategy and road map for rural tourism. तो ये ध्यान में रखिएगा, लगभग सातवां या आठवां इनिशिएटिव चल रहा है टूरिज्म को प्रमोट करने का। तो draft national strategy for road map and road map for rural tourism, rural tourism में किस तरीके से बढ़ाया जाए उसके लिए नेशनल स्ट्रेटजी जो है वो इन्होंने फोकस की। इसका फोकस होगा कि टूरिज्म के अंदर जो लोकल प्रोडक्ट हैं उसको किस तरीके से डेवलप किया जाए, उसको किस तरीके से प्रमोट किया जाए। तो इससे क्या होगा, नई इनकम जनरेट होगी, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर बढ़ेंगी और साथ ही साथ लोकल कम्युनिटीज़ जो हैं वो एम्पावर हो पाएंगी, यूथ हैं, वुमेन हैं, वो रियलाइज़ कर पाएंगे आत्मनिर्भर भारत के विजन को। तो इस तरीके से आपको मिलेगा ये सब काम चल रहा है। ऐसे ही स्वदेश दर्शन स्कीम के अंदर मैंने बताया कि अलग-अलग सर्किट रूप में बना करके वर्क किया जाता है। तो रूरल टूरिज्म को बढ़ाने के लिए स्वदेश दर्शन स्कीम के अंदर रूरल सर्किट का प्रोविज़न मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने यहाँ पर किया है। तो जितने भी सर्किट्स यहाँ पर मौजूद हैं उन सर्किट में से एक सर्किट रूरल सर्किट भी है यहाँ जो रूरल टूरिज्म को बढ़ाने पर फोकस दिया जाएगा। ओके, तो ये चीज़ें आपको निकल करके आती हैं। The detail of the project जो सैंक्शन की गई हैं कि रूरल सर्किट के अंदर जो बेसिकली ये वाली जो थीम है उसके अंदर क्या डेवलप किया जाएगा, तो इसके अंदर एक तो आपका गांधी सर्किट जो है वो डेवलप किया जाएगा, ठीक है, ये लिखा हुआ है गांधी सर्किट, और गांधी सर्किट के अंदर ये एरियाज हैं दैट इज़ कॉल्ड भीतरहरवा, और उसके बाद आपको मिलेगा कि छंद्रिया, और इसके बाद आपको एक और एरिया यहाँ पर मिल जाएगा बिहार का स्पेशली, इसको डेवलप किया जाएगा। और उसी के साथ साथ डेवलपमेंट किया जाएगा Malanad Malabar cruise tourism project का केरल में। तो ये दो जो प्रोजेक्ट हैं वो आपके रूरल एरिया के अंदर लिए गए हैं। ये रूरल जो सर्किट यहाँ पर बनाया गया है, ये रूरल सर्किट के अंदर दो प्रोजेक्ट यहाँ पर आते हैं, मतलब दो रूरल सर्किट डेवलप किए जा रहे हैं। ये दोनों रूरल सर्किट का नाम आपको ध्यान रखना है। जब भी रूरल टूरिज्म के बारे में लिख रहे हो तो इन दोनों सर्किट को ज़रूर से आपको लिखना पड़ेगा, इससे इंप्रेशन अलग जाएगा। तो इस तरीके से आपको मिलेगा ये कि रूरल टूरिज्म के अंदर जो दो सर्किट बनाए जा रहे हैं रूरल सर्किट, वो कौन से यहाँ पर हैं। एक बेसिकली गांधी सर्किट के रूप में है और एक आपको मिलेगा Malanad Malabar cruise tourism project. तो इसमें जो आपका ये नेशनल स्ट्रेटजी है इसमें और चीज़ों पर भी फोकस किया जाएगा, जैसे पॉलिसीज़ और बेस्ट प्रैक्टिसेस यहाँ पर जो हैं वो रूरल टूरिज्म के लिए ओपन की जानी चाहिए, डिजिटल टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाना चाहिए, साथ ही साथ रूरल टूरिज्म के लिए क्लस्टर्स हैं उनको डेवलप किया जाना चाहिए, मार्केटिंग सपोर्ट है वो रूरल टूरिज्म के लिए दिया जाना चाहिए, कैपेसिटी बिल्डिंग स्टेक होल्डर्स की, साथ ही साथ फ्रेमवर्क जो है इंस्टीट्यूशनल या गवर्नेंस वो बेहतर होने चाहिए। तो इससे स्वदेश दर्शन जो स्कीम है वो टूरिस्ट के अटेंशन को यहाँ पर ध्यान में रखेगी, टूरिस्ट सेंट्रिक अप्रोच को ध्यान में रखेगी ताकि रेस्पॉन्सिबल और सस्टेनेबल डेस्टिनेशंस तैयार किए जा सकें। इसके अलावा गवर्नमेंट का फोकस होना चाहिए इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन पर भी, क्योंकि फिर वही बात, इंटरनेट नहीं होगा तो कोई वहाँ पर क्यों आएगा। तो रेल कनेक्टिविटी ये सब होनी चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होना चाहिए, साथ ही साथ हेरिटेज स्पोर्ट्स जो हैं वो होने चाहिए, ल-, जो फॉरेन लैंग्वेज है उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। आपको जो गाइड वगैरह वहाँ पर रखनी है, ओके, वो इस तरीके की होनी चाहिए कि उसको लैंग्वेज आनी चाहिए, ठीक है। चाइनीज़ से अगर चाइना से टूरिस्ट आ रहे हैं तो आपको वहाँ पर ऐसे गाइड भी उपलब्ध कराने हैं जिनको चाइनीज़ आती हो, तो उनको लैंग्वेज बैरियर यहाँ पर नहीं होने चाहिए, वो ख़त्म करना है। टैक्स इश्यूज़ हैं वो सब आपको थोड़े से सिंपल करने हैं, one India one tax system tourist के लिए लॉन्च कर सकते हैं। इसके अलावा होम स्टे का प्रोविज़न कर सकते हैं या फिर high ended branded hotel rooms जो हैं उनको एज आ बेसिकली डेवलप कर सकते हैं।
कनेक्टिविटी वगैरह आपको प्रोवाइड करानी पड़ेगी, साथ ही साथ लोकल टूरिज्म के साथ साथ लोकल प्रोडक्ट भी यहाँ पर बढ़ें उसके ऊपर भी फोकस करना होगा। डिजिटल मीडिया पर फोकस करना हो, वो सब एक्टिविटीज़ रुकनी नहीं चाहिए किसी भी टूरिज्म हो, अ, अ, स्पोर्ट के अंदर। ओके, तो ये सब फोकस होगा। तो ये सब चीज़ें हैं और इससे फ़ायदे क्या होंगे वो यहाँ पर लिखे हुए हैं। भाई सिंपल सी बात है कि with a special focus on rural tourism, a few highlights need to be significantly noted. Jobs create होंगी, हेरिटेज मॉन्यूमेंट्स अच्छे रहेंगे, कल्चर फेस्टिवल्स हैं, नेचर इको टूरिज्म बढ़ेगा, एग्री टूरिज्म बढ़ेगा, लीजर टूरिज्म है, मेराइन टूरिज्म है, एडवेंचर टूरिज्म है, वेलनेस आयुर्वेदा के लिए बेसिकली स्पिरिचुअल टूरिज्म ले सकते हो, ट्राइबल टूरिज्म है या फिर ट्राइबल फूड और, अ, ये जो आइटम्स हैं ये सब इस्तेमाल कर सकते हो, वाइल्ड लाइफ टूरिज्म है, इसको इको टूरिज्म भी कहते हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पर जो है वो बढ़नी शुरू हो जाएंगी। तो इस तरीके से जो national plan and road map यहाँ पर तैयार हो रहा है रूरल टूरिज्म के डेवलपमेंट के लिए, ये रूरल टूरिज्म को नेशनल लेवल पर प्रायोरिटाइज करता है और जितनी भी परेशानियाँ हैं, इशूज़ हैं लाइक पॉवर्टी, वुमेन एम्पावरमेंट, उनको भी सेंटर में रखता है ताकि इकोनॉमिक पोजीशन भी अच्छी की जा सके रूरल, अ, पीपल्स की। तो स्ट्रेटजिक पिलर उभर करके आएंगे इसके अंदर से ताकि बेस्ट प्रैक्टिसेस उभारी जाएं, डिजिटल टेक्नोलॉजी उपलब्ध कराई जाएं और रूरल एरिया के अंदर रूरल टूरिज्म को इस तरीके से जो है वो बढ़ाया जाए, मार्केटिंग सपोर्ट भी उपलब्ध हो, स्टेक होल्डर्स हों, इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क अच्छे यहाँ पर किए जा सकें। तो ये सब चीज़ें आपको इसके अंदर में दिखेंगी। डिजिटल टेक्नोलॉजीज़ और प्लेटफॉर्म के जरिए जो है वो नई अपॉर्चुनिटीज़ रूरल एरिया में मिलेंगी, जिससे रूरल टूरिज्म ग्रो यहाँ पर हो पाएगा। तो village house the country's culture customs, okay, villages के अंदर आपको मिलेगा रूरल एरिया में कंट्री की culture, custom, crafts, legacy, agriculture tradition, ये सब चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। इन चीज़ों को डेवलप किया तो फिर वही बात, रिवेन्यू जनरेट होगा, एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर मिलेगा, रूरल रीजन के अंदर एम्प्लॉयमेंट होगा, साथ ही साथ जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं वो एम्पावर होंगी, यूथ हैं, वुमेन हैं, उन सभी को जो है वो आत्मनिर्भर भारत का महत्व जो है वो समझ में आएगा और एक तरीके से सस्टेनेबल टूरिज्म डेवलपमेंट यहाँ पर हो पाएगा। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट जब हो पाएगा तो एस डी जी भी हम यहाँ पर पूरे कर पाएंगे और उसमें भी सस्टेनेबल टूरिज्म एक इनिशिएटिव के रूप में उभर करके आता है। तो ये सब काम किया तो काम अच्छे से होगा। इतनी सारी स्कीम्स हमने यहाँ पर रूरल टूरिज्म के ऊपर देखी जो कि आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा और भी स्कीम है, लाइक हृदय स्कीम है, ठीक है, हृदय स्कीम भी टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए स्कीम यहाँ पर है। ओके, तो उसके बारे में भी धीरे-धीरे आगे देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें दी गई हैं, उनको डिस्कस करेंगे। अब चलते हैं दूसरे आर्टिकल की तरफ, that is called development of rural tourism. इस आर्टिकल को बिल्कुल भी नहीं पढ़ेंगे, क्यों? क्योंकि ये चीज़ें हमने इंट्रोडक्शन में पहले ही देख ली कि इंडिया का जो है बेसिकली डाइवर्सिफाई कंट्री है, काफ़ी वैरायटी यहाँ पर है, ये सब चीज़ें हम देख चुके हैं। उसके बाद हमने ये भी देखा कि नेचुरल ब्यूटीज़ भी जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। ओके, टूरिज़्म प्रमोट भी काफ़ी ज़्यादा है इंडिया के अंदर, डेस्टिनेशंस के रूप में काफ़ी ज़्यादा आपको चीज़ें मिलेंगी। फिर रूरल टूरिज़्म के अंदर क्या-क्या फ़ायदे, लाइफ स्टाइल वगैरह चेंज होगी लोगों की, वो सब चीज़ें भी हमने डिस्कस की। और इसी के साथ साथ जो है अगर हम आगे देखें तो हमने स्वदेश दर्शन स्कीम, प्रसाद स्कीम की बात भी यहाँ पर की और उसी के साथ जो अगर हम बात करें तो स्वदेश दर्शन स्कीम की बात कर चुके हैं, जो कि सेक्टर स्कीम है 2014-15 में शुरू की गई और इसके अंदर थीम बेस्ड टूरिस्ट सर्किट जो है वो तैयार किए जाएंगे, देख चुके हैं। ठीक है, दो पॉइंट और याद रखिएगा कि एक सेक्टर स्कीम है 2014-15 से यहाँ पर चल रही है। ओके, इसके अंदर सोलह सत्रह थीमेटिक एरियाज जो हैं वो तैयार कर लिए गए हैं। ओके, तो ये थीमेटिक एरियाज़ की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हो दो तो रूरल सर्किट हैं जो कि डिस्कस कर लिए हैं, दस नॉर्थ ईस्ट सर्किट हैं, सात हिमालयन सर्किट हैं, फिर ऐसे ही दस कोस्टल सर्किट आएंगे, एक आपका डेजर्ट सर्किट है, चार ट्राइबल सर्किट हैं, छः इको सर्किट हैं, वाइल्ड लाइफ सर्किट हैं, ऐसे ही बहुत सारे सर्किट्स इसके अंदर में डेवलप हैं। नाम याद रखने की जरूरत नहीं, बट थीम बेस्ड अप्रोच जो है वो इस तरीके से आपको मिलेगी। सोलह थीम आइडेंटिफाई यहाँ पर की गई हैं, उनके अंदर सर्किट्स जो हैं वो तैयार किए जाएंगे। तो रूरल एरिया में मैंने आपको बताया कि एक तो सर्किट बिहार के अंदर में ये रहा, ठीक है, ये वाला एरिया, और दूसरा जो है वो केरल के अंदर में ये रहा, Malanad Malabar cruise tourism project. तो ये दोनों जो हैं वो रूरल सर्किट के अंदर में यहाँ पर आ जाते हैं। तो रूरल सर्किट थीम के अंदर दो जो हैं वो सर्किट लॉन्च किए गए हैं, दोनों के नाम आपको ध्यान में रखने हैं। इसके अलावा प्रसाद स्कीम के अंदर भी बताया आपको, जो कि बेसिकली इसकी फुल फॉर्म भी है pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive, 2014-15 में मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने ही लॉन्च की थी। स्पेशल फोकस ये है जो पिलग्रिमेज साइट्स हैं अक्रॉस द इंडिया, उसमें रिलीजियस टूरिज्म का एक्सपीरियंस को यहाँ पर बढ़ाना है। तो इसमें पिलग्रिज्म डेस्टिनेशन उनको प्रायोरिटाइज देनी है, उनकी प्लानिंग करनी है जिस तरीके से ये काम यहाँ पर हो पाएगा। तो इस तरीके से दोनों तरीके के टूरिज्म पर फोकस होगा, पिलग्रिमेज पर भी और रूरल पर भी, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा और ये सब चीज़ें मिलेंगी। ओके, उसके अलावा इको टूरिज्म पर हम बात कर ही चुके हैं। ओके, इको टूरिज्म पर हम बात कर चुके हैं और उसके अलावा हमने national strategy and road map for development of rural tourism उसके ऊपर भी डिटेल में चर्चा कर ली, तो यहाँ पर इसको इग्नोर मारो, क्वेश्चन का पोटेंशियल देखते हुए ध्यान से रखो। ये वेटलैंड इको जोन की बात की गई है, तो this is called eco tourism, nothing more than that. Okay, जहां हम बात कर रहे हैं योगा मेडिटेशन की, that is called spiritual tourism, इसके बारे में भी हमने डिस्कस किया। तो ये टेक्नोलॉजी ये चीज़ें मिल जाएंगी। नेशनल स्ट्रेटजी देख ली। हाँ, एक नई चीज़ जो यहाँ पर आ रही है वो है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट का श्यामा प्रसाद मुखर्जी अर्बन मिशन, जो कि 2016 में लॉन्च किया गया था। और इसका मकसद ये है कि जो सेलेक्टेड रूरल एरियाज़ हैं उनको क्लस्टर के रूप में फॉर्म करना है, सोशली, इकोनॉमिकली और फिजिकली सस्टेनेबल रीजन डेवलप करने हैं, जहां पर लोगों को इकोनॉमिक, सोशल और इंफ्रास्ट्रक्चर सुविधाएं जो हैं वो उपलब्ध कराई जाएंगी, जिससे कंट्री का रीजनल डेवलपमेंट बैलेंस तरीके से हो सके और सस्टेनेबल तरीके से हो सके। Three hundred, three hundred urban cluster जो हैं वो तैयार कर लिए गए हैं विद थीमेटिक इकोनॉमिक ग्रोथ, जो कि पॉइंट्स करते हैं कि कंट्री में जो डेवलपमेंट है वो तेज़ी से होगा इनोवेटिव मिशंस के जरिए। To ensure an optimal level of development.
21 कंपोनेंट्स जो हैं वो सजेस्ट किए गए हैं जिनके लिए क्लस्टर डेवलपमेंट किया जाएगा। तो इतना डिटेल में जाने की नहीं ज़रूरत नहीं है, आपको इतना ध्यान रखना है कि एक स्कीम है जिसका नाम है श्यामा प्रसाद मुखर्जी अर्बन स्कीम और उसके अंदर क्लस्टर बेस्ड तरीके से काम किया जाएगा। क्लस्टर बेस्ड अप्रोच जो है वो किस स्कीम का एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, तो वो है आपका श्यामा प्रसाद मुखर्जी अर्बन का। और जो आपका थीमेटिक बेस्ड अप्रोच है वो किसके अंदर में है, तो वो आपका स्वदेश दर्शन स्कीम के अंदर में है। इस तरीके से याद रखोगे तो क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा, ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। इसके अलावा नेशनल टूरिज्म डे 25 जनवरी 2022 को सेलिब्रेट किया गया और इसमें थीम था rural and community centric tourism. तो ये हम इस तरीके से भी प्रमोट कर रहे हैं, जो टूरिज्म डे के ऊपर हमने रूरल टूरिज्म को यहाँ पर प्रमोट किया। ओके, और इसमें बेसिकली एक विलेज है तेलंगाना के अंदर that is called Pochampally village, और इस विलेज को जो है वो नेशंस वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन जो कि यूनाइटेड नेशन की है, ओके, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, उसने बेस्ट टूरिज्म विलेज के रूप में यहाँ पर घोषित कर दिया है। अब जो बेस्ट टूरिज्म विलेज है वो U N W T O का इनिशिएटिव है, जो कि इस चीज़ के लिए दिया जाता है कि विलेजेस के अंदर टूरिज्म का रोल है उसको बढ़ाया जाए, वहाँ का जो एरियाज़ हैं, वहाँ की जो नेचुरल कल्चरल डाइवर्सिटी है, लोकल वैल्यूज़ हैं, एक्टिविटीज़ हैं, उनको मजबूत किया जाए। इसके लिए ये U N W T O ये सब काम यहाँ पर जो है वो करता रहता है। तो बेस्ट विलेजेस 2021 में मेघालय का खोंगथोंग इलाका भी इन्होंने जो है वो बेस्ट विलेज डिक्लेयर किया था। ऐसे ही छत्तीसगढ़ के अंदर चित्रकूट है, गुजरात के अंदर केवड़ी है, नागालैंड के अंदर खोनोमा है, केरल के अंदर आपका कुमारकोम है, ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी। तो इस तरीके से रूरल टूरिज्म का सिग्निफिकेंस यहाँ पर उभर करके आएगा और जैसे जैसे इंडिया की और ज़्यादा एंट्रीज U N W T O के बेस्ट टूरिज्म विलेजेस में होती चली जाएंगी, वैसे वैसे आपको मिलेगा कि इन सभी विलेजेस के अंदर टूरिज्म तेज़ी से बढ़ेगा, that is called rural tourism तेज़ी से यहाँ पर बढ़ेगा। तो ये सब पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं। देखो भाई, 8 स्कीम पहले ऊपर डिस्कस की, 9वीं स्कीम आपकी ये हो गई श्यामा प्रसाद मुखर्जी अर्बन स्कीम, और 10वीं स्कीम आपकी ये हो गई that is called U N W T O best tourism village programme. तो 10 प्रोग्राम कम से कम आपको अब तक यहाँ पर मिल चुके हैं। आराम से 250 वर्ड का कोई भी ऐसे रूरल टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए लिखा जा सकता है, इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन फिर भी हम देखते हुए चलेंगे कि आखिर आगे बात क्या की गई है। जैसे लिखा हुआ है rural tourism culture and heritage. आपको पता है कि रूरल टूरिज्म जो है वो सॉफ्ट पावर को यहाँ पर बढ़ाता है और कल्चर एक्सपीरियंस को यहाँ पर बढ़ाता है, साथ ही साथ कंट्रीज़ के बीच में कल्चरल इंटीग्रेशन को भी यहाँ पर दिखाता है। तो उसके ऊपर ये आर्टिकल है, इसको हम यहाँ पर जो है वो देखेंगे, सिर्फ वो चीज़ें देखेंगे जो काम की हैं, ज़्यादा डिटेल में हम यहाँ पर नहीं जाएंगे। तो दोस्तों अगला आर्टिकल जो है वो इसी चीज़ के ऊपर है, आप देख सकते हो लिखा हुआ है rural tourism culture and heritage. तो देखते हैं क्या अलग पॉइंट काम के निकलते हैं, पूरा आर्टिकल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, अलग पॉइंट्स को ढूंढने की कोशिश करते हैं। यहाँ से लेकर के आपको ये सब कुछ नहीं पढ़ना क्योंकि मैंने पढ़ लिया है और आपका यहाँ पर टाइम जो है वो मैंने बचा लिया। ये भी आपको नहीं पढ़ना और ये भी आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़ना क्योंकि ये मैंने पढ़ लिया है और आपको इसमें कुछ भी नहीं पढ़ना है। ओके, उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा आपको आ जाना है, the concept of rural tourism जो है वो कहाँ से निकल करके आया, इस चीज़ की बात यहाँ पर चल रही है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये थोड़ा सा पैसेज इंपॉर्टेंट है इसलिए बता देता हूँ। The concept of rural tourism is hardly a new thought. Most of uh, what we see today under the umbrella of uh, जो रूरल टूरिज्म है उसके अंदर आप देखोगे कि the only thing that has change is that we now have a name for it. ये बहुत पहले समय से चला हुआ आ रहा है, ठीक है, नाम अलग-अलग थे तो अब इस नाम से चलता है, रूरल टूरिज्म के नाम से। Rural tourism as a concept सन 2002 में निकल करके आया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, याद रखना इस चीज़ को। मतलब इस टर्म के अंदर से जो चीज़ें करनी शुरू की वो 2002 में शुरू की। उस समय टेंथ फाइव ईयर प्लान चल रहा था 2002 से 2007 तक का। यूएनडीपी ने साथ मिलकर के इन चीज़ों को लॉन्च किया, launch the pilot initiative to develop rural tourism in India. तो इंडिया में रूरल टूरिज्म में हमारी मदद किसने की? यूएनडीपी ने हमारी मदद यहाँ पर की। इन इंडिया प्लानिंग कमीशन के द्वारा रूरल टूरिज्म जो है उसको एज अ की कंसर्न यहाँ पर सोचा गया ग्यारहवें फाइव ईयर प्लान में। इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान में जो रूरल टूरिज्म है उसके इंपॉर्टेंस को और ज़्यादा उभारा गया। ग्यारहवां फाइव ईयर प्लान आपको पता है 2007 से लेकर के 12 तक की इसकी थी और इसके अंदर में लगभग 69 के करीब रूरल टूरिस्ट प्रोजेक्ट्स जो हैं वो सैंक्शन किए गए इस टाइम में। According to the report of working group on tourism दो की 2011 में तैयार की गई, उसके हिसाब से जो ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान है जो 2012 से शुरू होने वाला था उसने 70 टूरिस्ट क्लस्टर जो हैं वो अक्रॉस द कंट्री यहाँ पर उनके डेवलपमेंट की बात की। ओके, बजट इसके लिए आप देखो 770 करोड़ दिया गया था। ये सब चीज़ें आपको थोड़ी थोड़ी पता होनी चाहिए, इससे ज़्यादा आपको जानने की जरूरत नहीं है। अच्छा, अब आ जाती है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि इंडिया की जो नेशनल टूरिज्म पॉलिसीज़ हैं वो कैसे ईयर द ईयर चेंज हुई। ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मेंस का क्वेश्चन यहाँ से निकलेगा, प्रीलिम्स का भी निकल सकता है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस की अपनी पहली टूरिज्म पॉलिसी कब? 1982 में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, प्रीलिम्स का पॉइंट है, याद रखना। Okay, the first tourism policy, उसका मिशन था कि सस्टेनेबल टूरिज्म को प्रमोट करना है, उससे इकोनॉमिक ग्रोथ आएगी, सोशल इंटीग्रेशन बढ़ेगा और साथ ही साथ जो इंडिया में ओवरसीज़, अ, लोग यहाँ पर आएंगे उनको इंडिया की रिच हेरिटेज के बारे में पता लगेगा और साथ में कोऑपरेशन भी यहाँ पर बढ़ेगा और अच्छा फ्यूचर यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। ये जो आपका 1982 का टाइम था ये लगभग सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान के कोइंसाइड था, जो कि लगभग नाइनटीन एटीज़ में यहाँ पर लॉन्च किया गया। ओके, तो आप यहाँ पर समझने की कोशिश करो कि नेशनल टूरिज्म पॉलिसीज जो हैं वो सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान के दौरान लगभग आनी शुरू हुई। द सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान उसने स्ट्रॉन्ग एम्फेसिस दिया कि इस सेक्टर के अंदर हॉस्पिटैलिटी सेक्टर यानी कि टूरिज्म बनाना है या फिर, अ, होटल मैनेजमेंट, ये सब चीज़ों के अंदर इंश्योर करना है इन्वेस्टमेंट, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लेकर के आना है।
इससे कंट्री का जो टूरिज्म सेक्टर है वो स्ट्रेंथन होगा और साथ ही साथ ये भी गारंटी दी कि ये सब चीज़ें सस्टेनेबल होनी चाहिए और इसके किसी भी तरीके के डेट्रीमेंटल इफेक्ट नहीं होने चाहिए एनवायरनमेंट के ऊपर, यानी एनवायरनमेंट का ध्यान रखते हुए ही जब हम काम करते हैं उसको ही सस्टेनेबल इकोनॉमी कहते हैं। तो ये इस तरीके से यहाँ पर काम चला। हमने लोगों को सेंसिटाइज किया, उनको ट्रेडिशनल आर्ट्स के रूप में जो है वो कह सकते हैं कि बताया, कल्चर के बारे में उनको बताया, एजुकेशन सेक्टर के द्वारा इन चीज़ों पर एम्फेसिस किया गया, हमने लोगों को एनकरेज किया सस्टेन रहने के लिए और साथ ही साथ take them forward in the years that followed the pave of the foundation of eco tourism. Okay, तो जो टूरिज्म के क्षेत्र में शिक्षा देने का काम हमने यहाँ पर किया। लोगों को पता होना चाहिए कि बाहर से लोग आ रहे हैं तो हमें उनकी भाषा आनी चाहिए, ठीक है, ताकि हम टूरिज्म को प्रमोट करने में देश की मदद कर सकें। तो ये सब चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी। इससे पहले यानी कि 1982 से पहले 1963 में एक एडहॉक कमेटी बनी थी ऑन टूरिज्म में। उन्होंने इस चीज़ को देखा था कि जो हमारे हमारी हमारा मतलब भारत है या फिर भारत के अंदर बहुत सारी प्रोमिनेंट साइट्स हैं, लाइक तंजोर है, the area around Periyar river है, बनारस है, मांडू है, ये सब चीज़ें हैं, या फिर कोई सिटीज़ हैं लाइक दिल्ली, बॉम्बे, हैदराबाद, मैसूर, मद्रास। तो इन सब चीज़ों के ऊपर एम्फेसिस करने की बात की थी। उन्होंने कहा था इन चीज़ों को हमें उभार करके लाना है, यहाँ पर टूरिज्म को बढ़ाना है। Almost ten years after the first tourism policy, first tourism policy कब आई थी भाई? 1982 में, याद रख लो, ये क्रोनोलॉजी में भी पूछ सकते हैं। तो उसके बाद आपका लॉन्च किया गया national action plan for tourism, कब? 1992 के अंदर। तो national action plan for tourism 1992 के अंदर लॉन्च किया गया। ये सब फैक्ट है, ये रटने पड़ेंगे आपको, ठीक है, चांसेस कम है लेकिन पूछे जा सकते हैं। द एक्शन प्लान, इसने कहा कि टूरिज्म जो है वो डेवलप होगा ऐसे तरीके से जिससे कल्चर को एक्सप्रेस किया जा सके, इंडिया की हेरिटेज को एक्सप्रेस किया जा सके, उसको बढ़ाया जा सके, इंक्लूडिंग आर्ट और कल्चर को सपोर्ट दिया जा सके। एनवायरनमेंट का प्रिजर्वेशन काफ़ी ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं है कि जब टूरिज्म को प्रमोट कर रहे हो तो एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचे ही पहुंचे, उसके एनरिचमेंट की बात भी इन्होंने यहाँ पर की। और ये भी कहा कि एक्शन प्लान के अंदर ये एनवायरनमेंट को बचाने का काम एक इंटीग्रल पार्ट बन जाता है। एक प्रपोजल इसके अंदर दिया गया कि जो लार्ज नंबर ऑफ हवेलीज हैं जो कि बहुत सारे महाराजाओं के द्वारा बनाई गई थी, उन सभी हवेलीज को जो है वो होटल्स के अंदर कन्वर्ट किया जाएगा और होटल्स के अंदर कन्वर्ट करने के बाद उनको नेचुरल तरीके से प्रिजर्व किया जाएगा। तो होटल्स होगा, होटल का मैनेजमेंट होगा, उस चक्कर में आपका हवेलीज का मैनेजमेंट भी यहाँ पर हो जाएगा। तो उसकी ओरिजिनल आइडेंटिटी को जो है वो हम यहाँ पर बरकरार रखने की बात कर रहे थे। इसी के साथ साथ जो सूरज कुंड क्राफ्ट फेयर है उसकी सफलता देखने के लिए मिली। सूरज कुंड क्राफ्ट फेयर की सफलता के बाद फरीदाबाद, शिल्पग्राम, उदयपुर जैसे सभी जगहों में ऐसे और भी फेयर यहाँ पर लगने लगे जिनमें आर्ट एंड कल्चर को उभार करके लाया जाता था। और ट्रेडिशनल फेयर्स लाइक पुष्कर मेला है, सोनपुर कैटल मेला है या एलेप्पी बोट रेस है, इन सब के द्वारा कल्चर को, ट्रेडिशन को प्रिजर्व किया जाता था और प्रमोट किया जाता था।
ओके, तो इससे फाइनेंशियल असिस्टेंस भी मिलती थी और लोगों को इसके बारे में पता भी चलता था और ये एक एग्जाम्पल बन करके आया रूरल टूरिज्म का। अभी तक टर्म रूरल टूरिज्म कहीं पर भी इस्तेमाल नहीं की गई थी, 1992 तक आ गए हैं, अभी तक रूरल टूरिज्म जो है वो टर्म इस्तेमाल नहीं की जाती थी। लेकिन ये सब चीज़ें दिखाती हैं कि हाँ, रूरल टूरिज्म टर्म तो नहीं थी, लेकिन रूरल टूरिज्म जैसी चीज़ें ही पहले चलती थी। रूरल टूरिज्म नाम की जो टर्म है वो उभर के आई as a concept national education policy सन 2002 के अंदर। नेशनल टूरिज्म पॉलिसी सन 2002 मैंने बताया कि टेंथ फाइव ईयर प्लान के कोइंसाइड थी। इस प्रोग्राम के अंदर, इस पॉलिसी के अंदर सात की एरियाज जो हैं उनको आइडेंटिफाई किया गया, सात की एस, ठीक है, सेवन एस को हमने एडॉप्ट किया। मुझे नहीं लगता है सेवन एस वगैरह आपको याद रखने की जरूरत है, मोटी मोटी चीज़ें याद रखो। 2002 में भी एक पॉलिसी आई थी, इसमें जैसे स्वागत है, सूचना है, सुविधा है, सेफ्टी, कोऑपरेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और क्लीनलीनेस। ओके, तो ये सात एस थे, इन सभी के द्वारा हमने कल्चरल टूरिज्म को प्रमोट करने की बात की और रूरल टूरिज्म को प्रमोट करने की बात भी हमने यहाँ पर की। पॉलिसी ने उत्तराखंड को आइडेंटिफाई किया, Rajasthan, Ladakh, Kutch, Chhattisgarh, north eastern state और साथ ही साथ जो आपको मिलेगा इन सभी इलाकों में जो टूरिज्म था वो कहीं और नहीं मिल सकता था। ऐसे सभी इलाके यहाँ पर हमने छाने जो कि एंडेमिक टूरिज्म को दिखाते हैं, मतलब ऐसा टूरिज्म का एक्सपीरियंस आपको पूरी दुनिया में और कहीं नहीं मिलेगा जैसा नॉर्थ ईस्ट में मिलेगा, जैसा आपको राजस्थान में मिलेगा। तो इन सबको हमने उभार करके लाने की यहाँ पर बात की, हमने इनक्रेडिबल इंडिया बनाने की बात की, साथ ही साथ अपनी पोजीशन को इंटरनेशनली उभारने की कोशिश की। उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने एक इनिशिएटिव लॉन्च किया सन 2008 में, जो कि लोकल लोगों को ये बताता है कि कैसे जो टूरिस्ट यहाँ पर आएंगे उनके साथ अप्रोप्रिएट बिहेवियर करना है, उनको सम्मान जो है वो यहाँ पर दिखाना है, उनको आदर जो है वो यहाँ पर करना है, क्योंकि जो टूरिस्ट यहाँ पर आएंगे वो एज अ अतिथि होंगे और अतिथि का कंसेप्ट हमारी जो संस्कृति है उसमें अतिथि देवो भवा के नाम से लिखा हुआ है। तो ये दिखाता है कि guest are like the god, तो उनसे तमीज़ से पेश आना है, कुल मिला के बात यह है। ओके, तो अप्रोप्रिएट बिहेवियर और एटिक्वेट शिष्टाचार वगैरह को सब ध्यान में रखते हुए, मतलब उनसे गलत तरीके से बात ना करो, ठीक है। जब टूरिस्ट आएंगे तो वो अगली बार आएंगे नहीं ना, ठीक है, बात सारी ये है। तो ये चीज़ें आपको दिखेंगी। तो उनको एजुकेट किया इस बारे में, उनको इन्फॉर्म किया कि कैसे आप इंडिया की प्राइसलेस हेरिटेज को प्रिजर्व करने में हमारी मदद कर सकते हैं। बाकी क्लीनलीनेस पर भी ध्यान दिया गया और अतिथि देवो भवा का जो कैंपेन है वो सब उभार करके लाया गया। तो ये काम 2008 में जो है वो लोगों को एजुकेट करने के लिए मिनिस्ट्री के द्वारा इस तरीके से यहाँ पर किया गया और इसके बेनिफिट भी आपको मिले। इसके बाद 2015 में जो आपकी जो नेशनल टूरिज्म पॉलिसी थी 2002 की, उसको एंड करके ड्राफ्ट नेशनल टूरिज्म पॉलिसी 2015 जो है वो लेकर के आए और ड्राफ्ट स्टेज में ही रह गई। ओके, इसके बाद जो आपका स्वदेश दर्शन स्कीम के बारे में हम पढ़ चुके हैं, 2014-15 की ही स्कीम है। इसके अंदर मैं आपको बता चुका हूँ कि थीमेटिक सर्किट जो हैं वो यहाँ पर डेवलप किए गए, ये सारे के सारे सर्किट हम पढ़ चुके हैं, ये सब यहाँ पर खत्म। 2017 के अंदर मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने लॉन्च किया national mission on cultural mapping, very very important, national mission on cultural mapping 2017 ministry of culture के द्वारा। इसमें हम क्या करेंगे, जो आपकी इंडिया है, इंडिया की पूरी कल्चरल मैपिंग करेंगे। जितनी भी कल्चरल साइट्स हैं उन सभी को मैपिंग किया जाएगा ताकि जो टूरिस्ट आ रहे हैं उनको पहले से पता रहे कि इंडिया के अंदर ये ये साइट हैं कल्चर, उनको हम घूम सकते हैं। ओके, तो एक तरीके से ये एक जो कल्चरल मैपिंग है ये की गई आपकी अवेयरनेस को बढ़ा करके, अवेयरनेस प्रोग्राम लाइक हमारी संस्कृति हमारी पहचान अभियान के अंतर्गत ये काम यहाँ पर किया गया। और जितनी भी आर्ट फॉर्म्स मौजूद थी, ऑल आर्ट फॉर्म्स या आर्टिस्ट, उन सब का डेवलपमेंट इस तरीके से यहाँ पर किया गया। This is a useful exercise. इसके द्वारा जो पॉलिसी मेकर्स थे उनको क्विक डिसीजन अवेलेबल हो गए। जब आपके पास मैप तैयार हो जाता है तो चीज़ें आसान हो जाती हैं। जैसे डेजर्टिफिकेशन का मैप है तो आपको पता लग जाता है कि हाँ कौन कौन से इलाके डेजर्टिफिकेशन से जूझ रहे हैं, तो जो टारगेट है वो उन्हीं इलाकों पर किया जाना चाहिए। ऐसे ही कल्चरल मैपिंग यहाँ पर होगी जिसके अंदर अलग अलग तरीके की चीज़ें लिखी होंगी, तो आपके लिए चीज़ें आसान यहाँ पर हो जाएंगी। 2020 में गवर्नमेंट ने देखो अपना देश कैंपेन यहाँ पर शुरू किया। जो लोग इंडिया के हैं लेकिन बाहर जाकर के रहने लगे हैं और अपने देश को दोबारा से घूमना चाहते हैं तो उनके लिए ये स्कीम शुरू की गई थी। ओके, तो इंडियंस को to travel across the length and breadth of India, उसको एनकरेज करने के लिए काम जो है वो किया गया था। टू एनकरेज दिस स्कीम एक पर्यटन पर्व भी लॉन्च किया गया जो कि मैसेज स्प्रेड करने के लिए था कि टूरिज्म सभी के लिए ओपन है, आइए इंडिया में घूमें। उसके बाद draft national strategy and road map discuss कर चुके हैं। ये यहाँ पर नीति आयोग के द्वारा जो है वो निकाला गया, इसको हम पूरा डिटेल में देख चुके हैं। इसके अंदर में कई सारे पिलर्स हैं, उनको हम यहाँ पर बेहतर करेंगे, जैसे कि सैनिटेशन अच्छा करना है या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर सुविधाएं प्रोवाइड करानी है। ऑलराइट, तो ये सब चीज़ें हैं। और इसी के अंदर में आपको मिलेगा कि एनजीओज वगैरह की मदद लेनी है और कम्युनिटी का लिंकेजेस भी यहाँ पर बढ़ाना है, रूरल टूरिज्म की क्लस्टर्स डेवलप करने हैं ताकि इन क्लस्टर्स को डेवलप किया जा सके। और मैंने आपको श्यामा प्रसाद मुखर्जी अर्बन स्कीम भी पढ़ाई है, वो भी इन्हीं चीज़ों के ऊपर फोकस करती है कि अर्बन क्लस्टर जो है वो तैयार करने हैं। तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी अर्बन स्कीम के अंदर क्लस्टर बेस्ड अप्रोच है, इतना मैंने आपसे कहा था कि याद रखना। ओके, उसके बाद एजुकेशन की बात की जा रही है, रूरल टूरिज्म को प्रमोट करना है तो एजुकेशन इसमें हमारी मदद कर सकती है। नवंबर 2021 में ड्राफ्ट नेशनल टूरिज्म पॉलिसी 2021 जो है वो पब्लिक को अवेलेबल कराई गई और पब्लिक को अवेलेबल कराने के बाद जब लोगों ने उसको देखा तो पता चला कि इसके अंदर लगभग 20 मिनिस्ट्रीज साथ में मिलकर के कोऑपरेशन और कोलैबोरेशन के जरिए टूरिज्म को प्रमोट यहाँ पर करेंगे। इसमें टू मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म तो है ही, उसके साथ साथ ministry of rural development, ministry of culture, ministry of इस sorry department of school education and department of higher education, ये सब डिपार्टमेंट जो हैं वो साथ में मिलकर के यहाँ पर मदद करेंगे ताकि रूरल टूरिज्म को बढ़ा दिया जाए। तो ये जो आपकी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है एक 2020 की, ये भी इस चीज़ के ऊपर फोकस करती है कि वोकेशनल और एक्सपीरियंशियल एजुकेशन को साथ में प्रमोट किया जाए। और ये जो वोकेशनल एजुकेशन है इसी के अंदर में टूरिज्म से रिलेटेड एजुकेशन भी यहाँ पर आ जाती है, उनको एक्चुअली एक्सपीरियंस करा करके एजुकेशन हम यहाँ पर प्रोवाइड करा सकते हैं। तो इस तरीके से ये जो आपका एजू टूरिज्म है इसको बढ़ा सकते हैं।
और साथ में आप देखोगे कि join the rural tourism as a tributary, it mention unique village life experience package. ये देखो इस प्रोग्राम के अंदर में, इस पॉलिसी के अंदर में जो 2021 में यहाँ पर रिलीज़ की गई, इसके अंदर में unique village life experience package जो है वो यहाँ पर लॉन्च किया गया, जो कि हेल्प करेगा ट्रेडिशनल एक्टिविटीज़ को रिवाइव करने में इंडिया के अंदर। According to the draft national tourist tourism policy 2021, हमको एक्सपीरियंस क्रिएट करने हैं हमारी हेरिटेज साइट्स के साथ ही साथ मॉन्यूमेंट्स के, ताकि फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा सकें, आसपास की शॉप्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं या और सुविधाएँ जो भी यहाँ पर हैं उसको पूरा किया जा सके उन सभी साइट्स के आसपास। तो ये सब काम यहाँ पर होगा। हर एक टूरिस्ट जो यहाँ पर आए वो दोबारा आने की चाहत जो है वो यहाँ पर रखे। तो इस तरीके से एक strong public private people partnership की जाएगी। This is called triple P partnership. Okay, एक होता है public private partnership, this is called P P P, just three P. यहाँ पर आपके फोर पी देखने के लिए मिले। तो ये कंसेप्ट नया उभर करके आया है, इसको आप कहीं पर भी लॉन्च कर सकते हो, क्योंकि पीपल का पार्टिसिपेशन नहीं हुआ तो समझ लो स्कीम थोड़ी बहुत अधूरी रह गई। ओके, तो ये सब चीज़ें हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा एक स्ट्रॉन्ग पीपीपी पार्टनरशिप जो है वो यहाँ पर रखी गई to restore and transform our historical heritage culture, जिसको टूरिज्म प्रोडक्ट के रूप में जो है वो उभारा जा सकता है। लोग आएंगे, इनका एक्सपीरियंस करेंगे और वापस जाएंगे। ओके, विल हेल्प प्रिजर्व, हमारी इससे टेंजिबल हेरिटेज तो बचेगी, साथ ही साथ इनटेंजिबल रिसोर्सेज भी हमारे यहाँ पर बचेंगे। तो इसी आ, के जो कंटेक्स्ट में अगर हम बात करें तो एनजीओ का कंट्रीब्यूशन बिल्कुल नहीं भूल सकते। एनजीओ के कंट्रीब्यूशन के अंदर एक एनजीओ है that is called S P I C M A C A Y. तो ये पूरी नाम है इसका, society for promotion of Indian classical music and cultural amongst youth. नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसने टेंजिबल और इनटेंजिबल कल्चर को प्रमोट और प्रिजर्व करने के लिए काफ़ी मदद यहाँ पर की है। जितनी भी डांस फॉर्म्स हैं, थिएटर हैं, क्राफ्ट हैं, हेरिटेज साइट हैं, फोक आर्ट्स हैं, उन सभी को प्रिजर्व करने के लिए इन्होंने काफ़ी मदद यहाँ पर की है। तो इस तरीके से मिलेगा कि रूरल टूरिज्म के लिए चीज़ें मदद करेंगी। भाई याद रखना कि ये जो नेशनल टूरिज्म पॉलिसीज़ हैं किस तरीके से चली, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछने के चांसेस हैं और चांसेस जो हैं वो 60% से ज़्यादा हैं। तो इसको यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान में रखो, जो चीज़ें काम की हैं बिल्कुल इग्नोर नहीं करेंगे, ये आप लोगों के लिए ही है। तो दोस्तों अब चलते हैं आगे और देखते हैं कि और क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। जैसे लिखा हुआ है टूरिज्म पैराडाइज के रूप में नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में कौन-कौन सी ऐसी साइट्स हैं जो कि टूरिज्म पर पर्सपेक्टिव से उनको बढ़ाया जा सकता है। वहाँ पर टूरिज्म को बढ़ा करके एम्प्लॉयमेंट और ग्रोथ की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको हासिल किया जा सकता है। तो ये वाला जो आर्टिकल है नॉर्थ ईस्ट इंडिया के ऊपर, इस पूरे आर्टिकल में क्या दिया गया है वो है आपके फैक्ट्स।
और फैक्ट्स को समझने में टाइम नहीं लगता, वो सिर्फ रटने की चीज़ होती है, ठीक है। फैक्ट्स को सिर्फ रटना होता है, इसमें समझने की कोई चीज़ नहीं है। तो आप लोगों का काम ये है कि आप इसको जो है वो खुद से पढ़ेंगे, ठीक है। इसकी PDF दोनों तरह की है, हिंदी की इंग्लिश की भी। तो इसको आप डाउनलोड कीजिए टेलीग्राम चैनल से और इसको पढ़िए, ठीक है, क्योंकि इसमें समझाने वाला कुछ नहीं है। मैं इसको ऐसे का ऐसा ही पढ़ूंगा, कम से कम 40 मिनट में मुझे ये पढ़ने में आएगा, ठीक है। 40 मिनट क्यों? क्योंकि एक तो आर्टिकल ये है और एक same article Jammu and Kashmir के ऊपर ये है, इसमें भी कोर फैक्ट्स यहाँ पर दिए गए हैं, कुछ भी समझाने वाला नहीं है, अभी मैं बताऊँगा भी, ठीक है। तो इन सब के ऊपर लगभग 40 मिनट बोलूँगा और अगर आप खुद से पढ़ने बैठते हैं तो इसमें 30-20 मिनट में इस काम को यहाँ पर कर लेंगे, ठीक है। तो अब इन दोनों आर्टिकल्स के अंदर अगर आप देखो तो क्या कैसे पढ़ना है तो वो समझ लो। देखो नोट्स वोट्स बनाने की जरूरत नहीं है इन चीज़ों के, साफ साफ यहाँ पर दिया गया है नॉर्थ ईस्ट की ब्यूटी के बारे में, ये क्लियर है, इसमें कुछ समझाने वाली चीज़ नहीं। असम के अंदर साइट्स दी गई हैं, आपको पता है 7 राज्य आ जाते हैं नॉर्थ ईस्ट में, तो असम के अंदर कुछ साइट्स दी गई हैं, लाइक सुवालकुची है, हाजो है, मयांग है या फिर जतिंगा है। ये साइट्स कभी-कभी प्रीलिम्स में पूछी जा सकती हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट साइट्स हो जाती हैं और टूरिज्म का बड़ा हॉटस्पॉट निकल के आती हैं असम के अंदर। अब ये पर्टिकुलर साइट के बारे में बड़ी डिटेल में दिया गया है कि आखिर उस साइट का क्या इंपॉर्टेंस है, हिस्ट्री में वो कैसे थी, ठीक है। तो इतना डिटेल में भी जाने की जरूरत नहीं। वैसे आपको ये तो पता होना चाहिए कि ये साइट इस पर्टिकुलर स्टेट में यहाँ पर मौजूद है, बाकी और भी चीज़ें यहाँ पर आपको दी गई हैं। तो कोर फैक्ट्स हैं, इसमें कुछ समझाने वाला नहीं है। लाइक ये आपको मिलेगा कि हायाग्रीवा महादेव मंदिर है, ये आपका मणिकूट हिल्स के ऊपर है। तो ये तीन चीज़ें आपको रटनी है कि ये वाला जो टेम्पल है ये असम के अंदर है, ये मणिकूट हिल्स हैं ये असम के अंदर हैं। कलिका पुराण में इनके बारे में जिक्र यहाँ पर दिया गया है। कोच किंग जो आपके रघुदेव नारायण हैं, इन्होंने इसको जो है वो दोबारा से बनवाया। इससे पहले जो है नाइनटीन, फिफ्टीन एट्टी थ्री में इसको जो कह सकते हैं कि रिवाइव किया। उससे पहले 1564 में इसको डिस्ट्रॉय कर दिया गया था बाई काला पहाड़, जो कि एक मुस्लिम इन्वेडर था। तो ये सब आपको थोड़ा सा थोड़ा आइडिया रहेगा जब मेंस में कोई, सॉरी प्रीलिम्स में कोई हार्डली क्वेश्चन निकलेगा आपका कभी हिस्ट्री वगैरह से रिलेटेड या नॉर्थ ईस्ट की हिस्ट्री से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछ लिया, बहुत कम चांसेस हैं, आपको भी पता है, ओके। तो वहाँ से ये चीज़ें निकल करके आ सकती हैं। तो ये यहाँ पर बनवाया गया था, फिर इसको तोड़ा गया, फिर इसको रिवाइव जो है वो यहाँ पर किया गया, मंदिर का नाम भी दिया गया है। तो ऐसे ही और टेम्पल हैं, लाइक कमलेश्वर टेम्पल है, हिंदू टेम्पल्स और हैं, हाजो के अंदर हैं, ओके। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। इसमें समझाने वाला कुछ नहीं है, सिर्फ इसको ऐसा का ऐसे ही पढ़ दो और इसमें ज़्यादा घुसने की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि बहुत सारे फैक्ट्स यहाँ पर हैं, ठीक है। अब जैसे ये है मेघालय, मेघालय के अंदर आपकी मयांगलोंग ये जो है वो जगह दी गई है, तो इसके बारे में आपको पता लगेगा। गोड्स ओन गार्डन इसको कहते हैं। सब फैक्ट हैं, इसमें कुछ समझने वाला नहीं। अरुणाचल प्रदेश के अंदर जीरो वैली है, मैच ऑफ द फॉलोइंग में दे सकता है। मणिपुर के अंदर एंड्रो के बारे में आपको पता चलेगा।
तो ये सब चीज़ें हैं। जीरो वैली कहाँ पर है, पेंगे रिवर पर है, तो फैक्ट्स हैं, फैक्ट्स रटो और साथ में मैप लेकर के बैठ जाओगे तो और चीज़ें भी क्लियर। तो यही सब चीज़ें आपको यहाँ पर ये आर्टिकल के अंदर से पढ़नी है। यहाँ पर जो ट्रेडिशनल विलेज काउंसिल्स हैं उनको बुलियान कहते हैं। ये जीरो वैली जो है वो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की टेंटेटिव लिस्ट में लिखी हुई है। ये सब फैक्ट हैं, इसमें कुछ भी समझाने वाली चीज़ नहीं है, तो इसको पढ़ो, ठीक है। खुद से भी कोई चीज़ यहाँ पर करने की कोशिश करनी चाहिए। ऐसे ही जम्मू एंड कश्मीर के अंदर बहुत सारी साइट्स दी गई हैं। ब्यूटी आपको पता है जम्मू एंड कश्मीर में खूबसूरती जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो वहाँ पर टूरिज़्म के प्लेसेस भी काफ़ी ज़्यादा बन जाते हैं। जैसे श्री माता वैष्णो देवी का टेम्पल है, उसी के अलावा आपको मिलेंगे कि और जो आपका रघुनाथ टेम्पल भी वहाँ पर है, और उसके अलावा ये आपको मिलेगी कि सादरा शरी शरीफ भी यहाँ पर है। उसके अलावा ये सब सराय हैं, ये बुफलियाज है, ओके, ये सब जो हिल्स वगैरह हैं, ये गुलमर्ग है, ये सब चीज़ें थोड़ी थोड़ी पता होनी चाहिए और इसीलिए ये आपको थोड़ा सा आर्टिकल को पढ़ना पड़ेगा। और देखो कंसेप्ट की चीज़ होती तो मैं बिल्कुल पढ़ाता, लेकिन वही बात है, इसको बोलने से कोई फ़ायदा नहीं है, आप लोग इसको जल्दी से पढ़ लोगे। ये आर्टिकल आपको इग्नोर करना है, लिखा हुआ है टूरिज्म फॉर आत्मनिर्भर भारत, इस आर्टिकल को ख़त्म करना है क्योंकि आगे जो है वो कोविड नाइन्टीन के बारे में पूरा आर्टिकल दिया गया है कि टूरिज्म और कोविड नाइन्टीन की पॉलिसीज़ किस तरीके से चली, तो उसको डिटेल में देखेंगे। इस आर्टिकल को बिल्कुल नहीं पढ़ना। अब और भी बता दूं, कुछ बच्चों को लग रहा होगा कि सारे आर्टिकल तो छोड़ते हुए चल रहे हैं तो फिर पढ़ क्या रहे हैं, ठीक है, बात वो नहीं है, बात यह है कि ये चीज़ें हम पढ़ चुके हैं तो इसको दोबारा यहाँ पर टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, टाइम मैनेज करो। UNWTO के बारे में डिटेल में पढ़ा, उतना पढ़ा जितना सफिशियंट है, उससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। इंडिया हॉट स्पॉट है टूरिज्म का, हाँ बिल्कुल पढ़ा, यही तो जिक्र करना है शुरू से लेकर के। उसके अलावा आप देखोगे कि आत्मनिर्भर भारत की की है, जो बिल्कुल है भाई आत्मनिर्भर भारत की की है, इससे इंफ्रास्ट्रक्चर बूस्ट होगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है वो सरकार का यहाँ पर बढ़ेगा, इससे जॉब्स यहाँ पर क्रिएट होंगी, ये सब रूरल सेक्टर में बूस्ट मिलेगा, ये सब चीज़ें हैं, यही आपको लिखना होता है घुमा फिरा करके। हाँ एक पॉइंट कभी-कभी ऐसे निकल जाता है, लेकिन ये भी कोई इतना बड़ा पॉइंट नहीं है कि इसको रटने बैठो। स्वदेश दर्शन स्कीम से पहले एक स्कीम चलती थी जिसका नाम है product infrastructure development for destination and circuits. ये बेसिकली जो स्वदेश दर्शन स्कीम के अंदर में सर्किट का जो प्रोविज़न है वो सर्किट का प्रोविज़न पहले इस स्कीम के अंदर में यहाँ पर चलता था और इसमें टूरिस्ट जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट यहाँ पर किया जाता था इस स्कीम के अंदर। तो ये खत्म हो गई स्कीम, ज़रूरी नहीं है, ओके। फिर उसके बाद आप देखो तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी रर्बन योजना पढ़ा दी गई है, क्लस्टर बेस्ड अप्रोच इसके अंदर में है, ये कंसेप्ट थे, ये कवर हो चुके हैं। उसके बाद आप देखोगे तो ये चीज़ें मिलेंगी। फिर यहाँ कुछ रिकमेंडेशंस दी गई हैं कि रूरल टूरिज्म को कैसे बढ़ाओगे। भाई सिंपल सी बात है, इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़रूरी है तो वो तो करना पड़ेगा।
ओके, उसके बाद डेस्टिनेशन का डेवलपमेंट यहाँ पर आ जाएगा। ऑलराइट, तो ये चीज़ें हैं, या फिर जो आपके जहाँ पर बेसिकली लोग आ रहे हैं वहाँ के जो प्रोडक्ट हैं उनको यहाँ पर बढ़ा सकते हैं। वहाँ की कुछ हर्बल योगा मेडिटेशन सेंटर्स हो सकते हैं, इको जोन्स हो सकते हैं, उन सबको बना सकते हैं। या जो टूरिस्ट आएंगे उनकी नीड के हिसाब से कोई चीज़ वहाँ पर होनी चाहिए तो वो चीज़ वहाँ पर डेवलप की जाएगी। और तो ये सब कुछ, अ, जो एग्जाम्पल्स हैं वो आपको दिखेंगे। एक्सटेंसिव एडवर्टाइजमेंट्स लगा सकते हैं। ओके, उसी के साथ साथ जो रूरल टूरिज्म डेस्टिनेशन है वहाँ पर कनेक्टिविटी होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लोकेशन जो है वो एक, अ, बेसिकली इस तरीके का हो कि वहाँ पर चेकलिस्ट जो है वो अवेलेबल हो। इस तरीके के पॉइंट जो हैं वो आपको यहाँ पर मिलेंगे कि कैसे रूरल टूरिज्म को एनकरेज यहाँ पर कर सकते हैं। Destination should be developed as a whole instead of just creating the partial infrastructure. Development पूरी तरीके से होना चाहिए, सिर्फ पार्शियल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने से कुछ नहीं होगा। पब्लिक प्राइवेट एंड, uh, पीपल जो पार्टनरशिप है जिसके बारे में मैंने आपको बताया, उसके जरिए इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ा सकते हैं। साथ साथ लोकल पॉपुलेशन का सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन उसको भी सुधार सकते हैं। साथ में एजुकेशन को प्रोवाइड करा करके वहाँ की जो, uh, बेसिकली पॉपुलेशन है उसको अतिथि देवो भवा वाला जो कंसेप्ट है वो पढ़ा सकते हैं। तो हमने तीन चार आर्टिकल जो भी पढ़े उनके अंदर में ये सब चीज़ें कवर कर ली गई हैं, तो थोड़ा सा टाइम को भी यहाँ पर ध्यान रखना है। हाँ, ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हम डिटेल में देखेंगे। लिखा हुआ है tourism infrastructure development, very very important. Okay, इसको मैं बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा क्योंकि कोर कंसेप्ट इसके अंदर दिए गए हैं और कंसेप्ट वाला जो पोर्शन है वो हम आपको समझा ही रहे हैं। बाकी देखो फैक्ट का तो आपको खुद ही रटना पड़ेगा, वो तो अगर मैं बोल भी दूंगा तो भी वही बात है कि पढ़ा नहीं पढ़ा, ठीक है। तो कंसेप्ट जो है वो इसके अंदर में हम यहाँ पर समझेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का। अब यहाँ पर अगर आप देखें तो आ, ये दिया गया है आपका इंट्रोडक्शन, और टूरिज़्म आपका मोबिलिटी पर डिपेंड है। कोविड नाइन्टीन यहाँ पर आया, लॉकडाउन यहाँ पर लगे, उसके बाद भी रिकॉर्ड जो टूरिस्ट हैं वो यहाँ पर आए। डब्ल्यू टी ओ के हिसाब से आ, ये देखो ये सब डाटा लिखा हुआ है, ये डाटा देखने की जरूरत नहीं क्योंकि अभी एक बहुत अच्छा डाटा जो है वो यहाँ पर मिलेगा, तो इस डाटा को रटने की जरूरत नहीं, ये इतना इंपॉर्टेंट डाटा यहाँ पर नहीं है। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी। कई सारे देखो अटैक्स भी हुए नाइनटीन फिफ्टीज़ से लेकर के अगर हम देखें तो उसके साथ साथ फ्यू डिप इवेंट्स भी मिले, लाइक सितंबर 2001 में जो टेररिस्ट अटैक हुआ, या सार्स एपिडेमिक 2003 में आया, ग्लोबल इकोनॉमिक क्राइसिस 2008 में आया, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण लॉकडाउन लगा 2020 में। उसके बावजूद हमें देखने के लिए मिल रहा है कि इंटरनेशनल टूरिज्म अराइवल जो है वो इंडिया के अंदर काफ़ी मजबूत यहाँ पर रहता है इन सब परेशानियों के बावजूद में भी। हाँ, थोड़ा सा तो डिप यहाँ पर होगा लेकिन वो इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो टूरिज्म का एवोल्यूशन कैसे हुआ, तो सिक्सटीन सेंचुरी में यूरोप से ये टूरिज्म का जो एवोल्यूशन है वो होना शुरू हुआ। बेसिकली वहाँ पर कंसेप्ट था जिसका नाम था ग्रांड टूर। ये ग्रांड टूर जो कंसेप्ट यहाँ पर था ये तीन साल के लिए होता था, मतलब तीन साल में हम ऐसे ऐसे प्लेसेस उनको घुमाते थे जो कि वेल्ड डिज़ाइन सर्किट के रूप में बनाए जाते थे, और ये सिर्फ उनके लिए था जो एरिस्टोक्रेट थे और ये भी यंग क्लास थी जिन्होंने पहले इनको नहीं घूमा। ठीक है, इनके पास काफ़ी पैसा होता था, तो ये लोग कल्चर को, फिलोसफी को, ऐसे फेमस सेंटर्स को, सबको तीन साल के अंदर यहाँ पर घूमते थे और this was called grand tour. Europe में चलता था सिक्सटीन सेंचुरी के अंदर। उन्नीसवीं सेंचुरी तक आते आते ये चीज़ें यहाँ पर ख़त्म हो गई, लेकिन इसमें हमें ये पता लगा कि सोलह सेंचुरी से लेकर के उन्नीसवीं सेंचुरी तक सिर्फ जो टूरिज्म था वो सिर्फ एक ही क्लास ऐसी थी, यानी कि वेल्दी क्लास, ओके, सिर्फ वही टूरिज्म का लाभ उठा सकती थी, बाकी किसी के बस की टूरिज्म जो है वो अफोर्ड करना मुश्किल था। 1960 तक आते आते जो वर्ल्ड है उसने एक रैपिड ग्रोथ देखी इंटरनेशनल मास टूरिज्म की। अब ये ग्रांड टूर का कंसेप्ट खत्म हो गया, अब सिर्फ अमीर ही नहीं, यहाँ पर आप देखोगे तो मिडिल क्लास और भी या फिर lower strata of the section, वो लोग भी जो है वो मास टूरिज्म के रूप में जो है वो ग्रोथ करने लगे। And its after effect the phenomena, इसके कुछ कारण थे, लाइक जियोपॉलिटिकल चेंजेस हो रहे थे, लाइक इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन देखने के लिए मिल रहा था जिससे इकोनॉमिक और सोशल सिस्टम वो सब चेंज हो रहा था, और साथ ही साथ वर्किंग क्लास का इमरजेंस हो रहा था, जो आपकी मटेरियल वेल्थ है वो यहाँ पर इंक्रीज हो रही थी, लार्ज नंबर ऑफ वर्कर्स हैं या फिर पेड हॉलीडेज हैं वो सब मिलने लगे थे। तो इसके कारण वर्ल्ड वॉर एंड भी हुआ था, मोबिलिटी इंक्रीज हुई थी, रिसोर्सेज उपलब्ध यहाँ पर हो गए थे, ओके, कम्युनिकेशन के साधन यहाँ पर बढ़े और साथ ही साथ टूर पैकेज भी उपलब्ध कराए जाने लगे। तो ये सारे जो पॉइंट्स हैं ये आपको कंसेप्ट के रूप में याद रखने हैं कि किस, क्यों, क्यों एक तरीके से इंटरनेशनल मास टूरिज्म यहाँ पर बढ़ा, उसके पीछे के कुछ रीजंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं, तो आपको पता होने चाहिए। ओके, तो इस तरीके से जो मासेस का कंसेप्ट है या फिर मास टूरिज्म का कंसेप्ट है वो यहाँ पर निकल कर के आया। इंटरनेशनल टूरिज्म बढ़ा और टूरिज्म ने जो है वो सारी की सारी एक्टिविटीज़ को ट्रांसफॉर्म किया, और ये जो एक्टिविटीज़ पहले सिर्फ अपर क्लास के द्वारा होती थी, अब ग्रेट मेजोरिटी ऑफ पीपल इनको यहाँ पर करने लगे थे। और साथ ही साथ the transformative journey is known as the emergence of mass tourism, और इस चीज़ से आपका मास टूरिज्म निकल करके आया। A process that is described by the tourism scholar जिनका नाम है जॉन उरी, और as the democratization of tourism. तो ये जो मास टूरिज्म यहाँ पर आया, ग्रांड टूर से लेकर के मास टूरिज्म की तरफ गए, this journey is called democratization of tourism. तो ये पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। इसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको मिलेगा प्लेटफॉर्म ऑफ टूरिज्म। इन्होंने बताया कि टूरिज्म आखिर किस तरीके से डेवलप होता है या जब टूरिज्म डेवलप हो रहा होता है तो कौन-कौन सी स्टेजेस यहाँ पर होती हैं। ये बात बताई है आपकी जफर जाफरी जी ने, जो कि एक लीडिंग एकेडमिक हैं टूरिज्म स्टडीज़ के। इन्होंने बताया कि सबसे पहले 1960 में मैंने आपको बताया कि मास टूरिज्म स्टार्ट हुआ, तो उसके बाद एडवोकेसी प्लेटफॉर्म जो है वो पहली एक स्टेज यहाँ पर उभर करके आती है। एडवोकेसी प्लेटफॉर्म स्टेज के अंदर आपको ये ध्यान रखना है, देखो तीन स्टेजेस यहाँ पर हैं जैसे टूरिज्म डेवलप हुआ 1960s के बाद। पहली स्टेज है आपकी एडवोकेसी प्लेटफॉर्म की स्टेज, दूसरी है आपकी कॉशनरी प्लेटफॉर्म की स्टेज और तीसरी है आपकी एडेप्टेंसी प्लेटफॉर्म की स्टेज। ये तीनों आपको याद रखनी है और जब भी कोई हार्ड क्वेश्चन बने इसको डाल देना, काम हो जाएगा, ठीक है। तो क्या कह रहा है ये, पहले नंबर पर नाइनटीन सिक्सटीज़ में जैसे ही मास टूरिज्म स्टार्ट हुआ तो एडवोकेसी प्लेटफॉर्म का डेवलपमेंट शुरू हुआ। है क्या ये चीज़? देखो पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको भी पता है, बहुत डीप में चले गए, आपके भी ऊपर से जा रही हैं चीज़ें, तो वहीं रुक जाओ, ठीक है। तो एडवोकेसी प्लेटफॉर्म है क्या? एडवोकेसी प्लेटफॉर्म के अंदर हमने टूरिज्म को सिर्फ और सिर्फ एज अ इकोनॉमिक फिनोमिना जो है वो यहाँ पर देखा। हमने देखा कि टूरिज्म बढ़ेगा तो पैसा आएगा, हमने और कुछ नहीं देखा, ठीक है। हमने सिर्फ अपना बिजनेस बढ़ाया, इंटरनेशनल बिजनेस बढ़ाया, हमने इनकम और एम्प्लॉयमेंट पर ध्यान दिया, सिर्फ और सिर्फ हमने इस चीज़ पर ध्यान दिया कि डेस्टिनेशन एरिया में इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। ना तो हमने सोसाइटी का कंसेप्ट उठाया, ना ही हमने एनवायरनमेंट का कंसेप्ट यहाँ पर उठाया, हमने सिर्फ एडवोकेसी प्लेटफॉर्म के जरिए इकोनॉमिक पर्पज़ को यहाँ पर देखा। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर बस इतनी ध्यान में रखनी है। हमने सिर्फ ये देखा कि कैसे इकोनॉमिक इम्पैक्ट ऑफ टूरिज्म यहाँ पर होगा। फिर आया क्वेश्चनरी प्लेटफॉर्म। धीरे धीरे हम बढ़े, नाइनटीन सेवेंटीज़ तक यहाँ पर आए और नाइनटीन सेवेंटीज़ पर आते आते इंटरनेशनल टूरिज्म बहुत तेज़ी से बढ़ रहा था, स्केल में भी और स्कोप में भी। तो अवेयरनेस फैलाना ज़रूरी हो गया था। धीरे धीरे निगेटिव कंसिक्वेंसेस सामने आ रहे थे मास टूरिज्म के। अब देखो कहीं पर बहुत सारे लोग अगर एक साथ जाएंगे तो वहाँ का जो टूरिज्म है उसकी हालत ख़राब हो जाएगी, डेस्टिनेशन जो है उसकी हालत ख़राब हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पर पॉल्यूशन जैसी प्रॉब्लम्स हैं, एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी नहीं बचेगी और साथ ही साथ रिसोर्सेज का भारी इस्तेमाल भी होना शुरू हो जाएगा। तो निगेटिव कंसिक्वेंसेज जो हैं उनके बारे में अवेयरनेस जो है वो यहाँ पर फैलनी शुरू हुई और तब हमने देखा कि टूरिज्म के अंदर सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमिक कंसेप्ट को ना अपनाकर सोशल, कल्चरल और एनवायरमेंटल इम्पैक्ट को भी देखना पड़ेगा। तो क्वेश्चनरी प्लेटफॉर्म के अंदर हमने डाइवर्सिफिकेशन किया, हम मोर कॉशियस यहाँ पर हो गए और हमने सोशल, कल्चरल और एनवायरमेंटल इम्पैक्ट को भी देखा। फिर आया आपका एडेप्टेंसी प्लेटफॉर्म और ये नाइनटीन एटीज़ तक आते आते हमारा जो फोकस है वो मास टूरिज्म के पूरी तरीके से निगेटिव इम्पैक्ट्स के ऊपर चला गया और निगेटिव इम्पैक्ट्स को देख करके हमने ये फैसला यहाँ पर लिया कि अब जो है हमें अल्टरनेटिव टूरिज्म देखना पड़ेगा। मतलब एक ही जगह पर बहुत सारे लोग ना जाएं, ठीक है, मास टूरिज्म एक ही जगह पर ना हो, ठीक है, इस टूरिज्म को डाइवर्सिफाई किया जाए। मतलब जो लोग कुछ इधर जाते हैं उनको डाइवर्सिफाई करके किसी और डेस्टिनेशन पर भेजा जाए, ये लोग जो इधर जाते हैं इनको डाइवर्सिफाई करके किसी और दिशा में भेजा जाए, ये लोग जो इधर जाते हैं इनको डाइवर्सिफाई करके किसी और दिशा में भेजा जाए। This is called adaptancy platform. तो इस पर्टिकुलर डेस्टिनेशन पर निगेटिव कंसिक्वेंसेस कम हो जाएंगे टूरिज्म के, क्योंकि हमने इनको डाइवर्सिफाई कर दिया। तो इस तरीके से सस्टेनेबल टूरिज्म का जो प्रोविज़न है वो उभर करके आया, अल्टरनेटिव टूरिज्म का प्रोविज़न है वो उभर करके आया, क्योंकि एक ही जगह पर कई अगर मास टूरिज्म होगा तो वहाँ पर निगेटिव इम्पैक्ट्स काफ़ी ज़्यादा होंगे और फिर उनको रोका नहीं जा सकता। तो अल्टरनेटिव टूरिज्म यहाँ पर उभर करके आया। नाइनटीज़, सेवेंटीज़, एटीज़ ऑनवर्ड्स ये चीज़ें हुई। ये सब डेट्स वगैरह पर इतना ध्यान मत दो, बट हाँ ओवरऑल याद रखो कि भाई लगभग नाइनटीन्थ सेंचुरी और ये सब चीज़ें इस तरीके से बढ़ रही थी। ओके, तो अल्टरनेटिव टूरिज्म का मतलब यही है कि सिर्फ और सिर्फ आप एक ही जगह पर ना जाओ और सिर्फ एक ही पर्पस के लिए नहीं, नहीं जाओ। इसके अंदर आप देखोगे कि एज अ कंसेप्ट इसके अंदर वैरायटी ऑफ अप्रोचेज आ जाती हैं। जैसे आप उसको इको टूर, इको टूरिज्म की तरह पर भेज सकते हो, ठीक है, आप उसको एग्रो टूरिज्म के लिए भेज सकते हो। उसी के साथ साथ कम्युनिटी टूरिज्म है, इथिक्स टूरिज्म है, रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म है, सस्टेनेबल टूरिज्म है, इन सब चीज़ों के लिए अल्टरनेटिव टूरिज्म उपलब्ध करा सकते हैं। तो इससे जो है वो आपकी चीज़ें यहाँ पर अलग हो जाएंगी। Beyond the economic issue of tourism, social, cultural dimension and the relationship of the environment, इन सब का भी ध्यान रखा गया। ये हम तो हमने क्वेश्चनरी में रखा था, लेकिन क्वेश्चनरी में सिर्फ हमें पता चला कि हाँ ये भी इम्पैक्ट होते हैं। हमने जो, अ, बेसिकली एक्ट लिया वो आपका एडेप्टेंसी प्लेटफॉर्म के अंदर में यहाँ पर लिया गया। तो रूरल टूरिज्म जो है वो इस तरीके से यहाँ पर बढ़ा और एज ए अल्टरनेटिव टूरिज्म का सबसेट निकल करके आया। तो अल्टरनेटिव टूरिज्म में हमने एक चीज़ ये भी डाली कि रूरल टूरिज्म की तरफ लोगों को भेजना चाहिए, उनको डाइवर्सिफाई करना चाहिए अलग-अलग टूरिज्म के लिए, और उसी के अंदर रूरल टूरिज्म नाम का प्रोविज़न आया। तो टूरिज्म इंडिकेटर्स ऑफ इंडिया की बात करते हैं। ये पूरा कंसेप्ट था, आपको पता होना चाहिए था, ये और आसानी से समझ में नहीं आता, इसीलिए इसको समझाया गया। तो आप समझ चुके होंगे कि फैक्ट्स क्यों छोड़े गए हैं, ताकि इन चीज़ों पर फोकस किया जाए। भाई एक हमारा काम यही तो है कि हम आपको चीज़ों को समझाएं। अब फैक्ट्स में कोई समझाने वाली चीज़ नहीं होती, तो आप उसको खुद भी कवर कर सकते हो। ओके, तो टूरिज्म की बात करें 2019 में जो आपका इंडिया का सेवेंटी थर्ड इंडिपेंडेंस डे था, तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने लोगों से अर्ज किया कि एटलीस्ट 15 टूरिस्ट डेस्टिनेशन इंडिया में 2022 तक आपको यहाँ पर ट्रैवल करने हैं हर एक को, ठीक है। तो ही सेड that ये जो विजिट होंगी इससे टूरिज्म बढ़ेगा और साथ ही साथ बेटर फैसिलिटीज़ होंगी डेस्टिनेशन पर। और इसी के रेस्पॉन्स में मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने देखो अपना देश जो है वो प्रोग्राम यहाँ पर शुरू किया, और इस प्रोग्राम के अंदर जो इंटरनेशनल, अ, डायस्पोरा है वो यहाँ पर जो इंडिया की है, ठीक है, वो आकर के इस, अपने देश को यहाँ पर घूम सकती है। इससे जो है वो डोमेस्टिक टूरिज्म को एक बड़ा बढ़ावा मिलेगा, टूरिज्म विद इन द कंट्री जिसको कहते हैं, और इस तरीके से ये चीज़ें यहाँ पर बढ़ी। ये सब प्री पेंडेमिक सिचुएशन आपको यहाँ पर दिखाई भी गई है कि नंबर ऑफ इंटरनेशनल टूरिस्ट जो इंडिया के अंदर अराइव हुए 2019 में मिलियन में इतने थे, लेकिन एनुअल ग्रोथ देखी 3.7% की। नंबर ऑफ डोमेस्टिक टूरिस्ट इतने थे और एनुअल ग्रोथ रेट भी यहाँ पर देखी 11.9% की। साथ ही साथ इंडियन नेशनल्स जो कि डिपार्चर हुए फ्रॉम इंडिया इन 2019 वो थे आपके 26 मिलियन के करीब और ग्रोथ दिखी 9.8% की, यानी कि बाहर से टूरिस्ट कम आ रहे हैं, जा ज़्यादा रहे हैं इंडिया से। ओके, तो ये चीज़ें हैं। इसी के साथ in the response of pandemic, uh, economic package जो है वो अनाउंस किया गया, दैट इज कॉल्ड आत्मनिर्भर भारत अभियान। और इसमें जो है वो बेसिकली अगर हम बात करें आत्मनिर्भर का in the context of tourism, tourism के क्षेत्र में आत्मनिर्भर का क्या मतलब है, तो इसका मतलब होगा कि डोमेस्टिक टूरिज्म को बढ़ावा देना है विद इन द इंडिया, जैसा कि ऊपर के टेबल से बताया गया है, एनुअल ग्रोथ रेट 9.8% है। ओके, किसकी? जो आपके इंडियन ट्रैवलर्स हैं विजिटिंग फॉरेन, फॉरेन जा रहे हैं, तो उन सभी को बेसिकली डोमेस्टिक टूरिज्म के लिए भी प्रोत्साहित करना है और जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है उसको भी इंडिया के अंदर लेकर के आना है। तो ये सब चीज़ें आप समझते होंगे कि what is this domestic tourism and Atmanirbhar in tourism, समझ में आया? तो ये चीज़ें आपको थोड़ी सी नज़र आएंगी। But not the least, but not the least, आगे देखते हैं कुछ और पॉइंट्स मिलते हैं। Self reliance also means aiming at the higher share of international tourist arrivals for India. इसका ये मतलब भी यहाँ पर निकलता है, मतलब सेल्फ रिलायंट का एक तो मतलब यहाँ पर यही हो गया कि डोमेस्टिक टूरिज्म को बढ़ावा देना है, उसी के साथ साथ अपना शेयर भी जो है वो इंटरनेशनल टूरिस्ट अराइवल्स में यहाँ पर बढ़ाना है। तो रूरल टूरिज्म जो है वो एक जो है वो अलग ही पर्सपेक्टिव इंडिया के अंदर निकल करके आता है। Tourism comes under the service sector, ये तो कॉमन बात है, आपको पता है। ओके, वर्क अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर हासिल होती हैं, बैकवर्ड लिंकेजेस देखने के लिए मिलते हैं और साथ ही साथ मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं या एग्रीकल्चर में मल्टीप्लायर इफेक्ट भी देखने के लिए मिलते हैं। इनकम बढ़ती है, मोबिलिटी बढ़ती है, बेटर कनेक्टिविटी मिलती है, फास्टर रेट देखने के लिए मिलते हैं इन सब चीज़ों के। और टूरिज्म की अल्टरनेटिव फॉर्म है, ये भी मैं आपको क्लियर कर चुका हूँ। स्टेटिक्स को भी बताते हैं कि काफ़ी लोग इधर से उधर जाते हैं, जैसा कि हमने डिस्कस किया। अब अब हर बार देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये सब चीज़ें। तो कुल मिला के ये ध्यान रखना है कि इस समय आप देखोगे कि सर्टेन प्लेसेस हैं लाइक गोवा हैं या शिमला हैं, भारी मात्रा में यहाँ पर मास टूरिज्म इंडिया के अंदर देखने के लिए मिलता है। और आपने देख लिया कि mass tourism is not good, उसके निगेटिव कंसिक्वेंसेज जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। तो मास टूरिज्म को ख़त्म करने के लिए गोवा, शिमला, इन सबसे अल्टरनेट डेस्टिनेशन यहाँ पर तैयार किए जाने थे और उस अल्टरनेटिव डेस्टिनेशन के चक्कर में ही कंसेप्ट निकल के आया, that is called concept of rural tourism. Therefore the concept of rural tourism is definitely useful for the country like India, जहाँ पर 69 पॉपुलेशन इंडिया की रूरल एरिया में रहती है, 6 मिलियन के करीब विलेजेस यहाँ पर मौजूद हैं। हर एक विलेज में अपने यूनिक जो टूरिज्म के रिसोर्सेज मौजूद हैं, यूनिक टूरिज्म के प्रोडक्ट जो हैं वो यहाँ पर मिल जाएंगे। तो क्या ये अल्टरनेटिव टूरिज्म का जो प्रोविज़न है that is called rural tourism हमारी मदद करेगा या नहीं? तो हाँ, बिल्कुल करेगा। इसके अलावा हमने आपको डिस्कस कर चुके हैं U N W T O का बेस्ट टूरिस्ट विलेज नाम, टूरिज्म विलेज, टूरिज्म विलेज नाम का प्रोग्राम यहाँ पर चलता है। और ये बेसिकली इसी तरीके का है कि ये एक या दो विलेजेस को जो भी पूरे इंडिया में है या जितने भी विलेजेस को बेस्ट टूरिज्म विलेज का दर्जा देते हैं। तो जब यूएन ऐसा काम करेगा तो पूरी दुनिया को पता लगेगा कि इंडिया में ऐसा विलेज है, उसके अंदर ये ये है, तो वो लोग घूमने के लिए आएंगे। और ऐसे ही कुछ विलेजेस जो हैं वो मेघालय के अंदर जैसे खोंगथोंग है या फिर आपका लदपुरा खास है मध्य प्रदेश के अंदर, ऐसे सभी विलेज हम डिस्कस कर चुके हैं ऊपर। पोचमपल्ली के बारे में डिस्कस किया, इसको सिल्क सिटी ऑफ इंडिया भी कहते हैं। और यहाँ पर जो है वो बेसिकली एक स्पेशल तरह की जो साड़ीज़ हैं वो यहाँ पर बनाई जाती हैं और इस यूनिक स्टाइल को कहते हैं इकात। ओके, पूछे जाने के चांसेस कितने हैं? 20% प्री में। ओके, तो ऐसे इधर उधर के क्वेश्चन भी ज़्यादा नहीं निकलते।
बट ठीक है, ये फेमस जगह है और सिल्क सिटी ऑफ इंडिया के नाम से जानी जाती है, तो ये निकल सकता है इकात, लेकिन चांसेस तो हैं। तो इकात जो है, Pochampally ikat received a geographical indication status, इसको जीआई टैग भी मिला हुआ है लो, ठीक है। अब इसके चांसेस कितने हो गए, 50%, ओके। तो इस तरीके से चीज़ें यहाँ पर देखते हुए चलो कि हाँ भाई उसका इंपॉर्टेंस क्या है और वो किस तरीके से पूछी जा सकती है, अब आपको वो याद रखना है। तो यहाँ पर इंटरनेशनल जो कम्युनिटी है रूरल टूरिज्म में देखने के लिए मिलेगी। फिर हमने आपको नेशनल टूरिज्म पॉलिसीज़ भी डिस्कस कर दी हैं, कब से शुरू हुई, रूरल टूरिज्म कब ऐड किया गया, तो 2002 की पॉलिसी में ऐड किया गया। रियल इंडिया खड़ा करने की बात थी, जॉब्स बनाने की बात थी, अपॉर्चुनिटीज़ देने की बात थी, और 2022 में जो आत्मनिर्भर भारत है उसके अंदर रूरल टूरिज्म को और ज़्यादा प्रमोट करने की बात की। 2022 में ड्राफ्ट नेशनल टूरिज्म पॉलिसी, उसके अंदर क्या प्रोविज़न है उसको भी यहाँ पर जो है वो देख लिया गया है। अगले 10 सालों के अंदर green tourism, digital tourism, destination management, skilling the hospitality sector और साथ ही साथ टूरिज्म रिलेटेड एमएसएमईज को बढ़ावा देने की बात की गई है। तो अब आगे चलें, लिखा हुआ है tourism infrastructure development. Tourism infrastructure development के अंदर कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट आ जाते हैं। भाई एक डेस्टिनेशन है, लेट से मंदिर ही है कोई, ओके, तो उसके आसपास सारी सुविधाएं होनी चाहिए ताकि लोग आएँ तो उनको किसी भी तरीके की दिक्कत ना हो। वहाँ पर एटीएम होना चाहिए, वहाँ पर होटल्स जो हैं वो यहाँ पर होने चाहिए, वहाँ पर रोड कनेक्टिविटी होनी चाहिए, ओके, ईजी मोबिलिटी होनी चाहिए। समझ रहे हो ना, आप मान लो 10 किलोमीटर दूर खड़े हो और कोई वाहन ही नहीं मिल रहा, ठीक है, तो आप अगली बार नहीं आओगे। तो ये चीज़ें थोड़ी सी ध्यान में रखनी है कि मोबिलिटी वगैरह सब मौजूद होना चाहिए वहाँ पर, और इस तरीके का ध्यान में रख करके तीन ए अप्रोच जो है वो अपनाई जाती है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए। सबसे पहली अप्रोच यहाँ पर है थ्री ए में से, वो है आपकी अट्रैक्शन। अट्रैक्शन मतलब क्या दिखा करके लोगों को बुलाओगे जगह पर, ठीक है, क्या दिखा करके बुलाओगे। तो refers to the those features जो कि अट्रैक्ट करेंगे टूरिस्ट को कि वो उस डेस्टिनेशन पर आएँ। तो जब उनको पता चलेगा तभी तो वो आएंगे, या फिर वहाँ पर कुछ होगा तभी तो वो आएंगे। तो इस तरीके से अट्रैक्शन के लिए आप जो है वो प्लेसेस को डेवलप करोगे। इसके लिए आप जो हैं वो ज्योग्राफिकल या क्लाइमेटिक कैरेक्टरिस्टिक उठा सकते हो एक रीजन के। आप बता सकते हो कि इस रीजन की एस्थेटिक ब्यूटी काफ़ी अच्छी है, यहाँ पर स्पिरिचुअलिज्म का आप, अ, लाभ उठा सकते हैं, तो अब लोग आएंगे, अदरवाइज नहीं आएंगे। वहाँ पर स्पेशल फोना फ्लोरा हो सकती है, रिवर लैंडस्केप, सीनिक ब्यूटी हो सकती है, या, या रूरल एरिया के अंदर culture like village folk for है, या फिर हैंडीक्राफ्ट हैं, टेक्सटाइल प्रोडक्ट हैं, सोशल बॉन्ड्स हैं, इन सब के जरिए लोगों को अट्रैक्ट कर सकते हो। फार्म प्रोड्यूस दिखा करके अट्रैक्ट कर सकते हो। हार्वेस्टिंग या सोइंग, कभी-कभी अर्बन एरिया के लोगों को बहुत मन होता है कि रूरल एरिया में जा करके वहाँ का लाभ उठाया जाए, तो वो चीज़ें भी आप जो हैं वो उपलब्ध करा सकते हैं। तो ये कहा जाता है आपका अट्रैक्शन। दूसरा ए आता है एक्सेसिबिलिटी। वही बात, जब रोड नहीं होगी जाने के लिए तो फिर कैसे होगा। तो एक्सेसिबिलिटी का मतलब यह है कि डेस्टिनेशन पर पहुंचने की आसान फैसिलिटी यहाँ पर होनी चाहिए, डिफरेंट मोड होने चाहिए पहुंचने के, ठीक है।
उसी के साथ साथ डिफरेंट मोड्स लिखा हुआ है, a destination may have all the attractions needed for the being popular, but अगर लिंक्ड ही प्रॉपरली नहीं है तो फिर लोग वहाँ पर नहीं जाएंगे। ठीक है, आपने बता दिया कि एक पर्टिकुलर जगह पर जो है आप आइए, वहाँ की स्पिरिचुअल ब्यूटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, ठीक है, तो लोग वहाँ पर जाने के लिए अगर तैयार भी हो गए तब देखेंगे कि भाई 10 किलोमीटर तक कोई सड़क नहीं है, कैसे पहुँचेंगे, कोई सुविधा नहीं है, एयरप्लेन की भी सुविधा नहीं है, तो हम नहीं जा रहे इधर। तो एक्सेसिबिलिटी ख़त्म ना, तो आपके अट्रैक्शन का प्रोविज़न ही ख़त्म हो जाता है अगर एक्सेसिबिलिटी नहीं है तो। तो इसके लिए काफ़ी सारे काम जो हैं वो किए गए हैं, जैसे रोड ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इनिशिएटिव चलाए गए हैं, जिसमें national highway, state highway, district roads हैं, विलेज रोड्स हैं, बॉर्डर रोड्स हैं, एक्सप्रेसवेज हैं, इनको यहाँ पर डेवलप किया जाएगा। अब ऐसे ही एक्सप्रेसवे कई सारे दिए गए हैं, यमुना एक्सप्रेसवे है, नासिक एक्सप्रेसवे है, इन सब के जरिए कनेक्टिविटी को यहाँ पर बढ़ाया जा रहा है। फिर ग्राम सड़क योजना है, वो भी 2000 में लॉन्च की गई थी, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट इसमें, अ, काम कर रही है। भारतमाला परियोजना है 2015 से लॉन्च है और रोड कनेक्टिविटी जो है वो बढ़ा रही है। बेसिकली भारतमाला जो है वो नेशनल हाईवेज के अंदर ग्रीन फील्ड और ब्राउन फील्ड दोनों तरह के काम करने के लिए चलाई गई थी। ऐसे ही वाटर ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इनिशिएटिव है, तो, अ, इसका मतलब यह है कि वाटर के ज़रिए कनेक्टिविटी जो है वो उपलब्ध होनी चाहिए। और इंडिया की कोस्ट लाइन भी काफ़ी बड़ी है, 7500 किलोमीटर की, और जो वाटरवेज हैं वो भी काफ़ी बड़े हैं। तो सागरमाला प्रोजेक्ट जो कि पोर्ट्स की हालत को सुधारने के लिए हैं, स्पेशली रिवर चैनल्स को बेहतर करने के लिए हैं, हाई क्वालिटी, अ, अ, जो, अ, वाटरवेज उपलब्ध कराएगा, वो सब काम आपको यहाँ पर उपलब्ध कराने हैं, ठीक है। तो जिसके ज़रिए आपको देखेंगे कि पैसेंजर और, और कार्गो दोनों तरह के ट्रांसपोर्ट मोड बेहतर यहाँ पर किए जा सकें, ताकि लोगों के आवागमन में सुविधा यहाँ पर जो है वो रहे। ट्रेड पर्पज से तो है ही, साथ ही साथ यहाँ पर जो है वो टूरिज्म भी बढ़ेगा और ये चीज़ें आपको मिलेंगी। The National Waterways Act 2016 was enacted to realize the potential of inland water as a highly economical mode of transport. Okay, तो ये चीज़ें भी आई। फिर वाटर से हो गया, अब एयर से भी है, तो उड़ान स्कीम सरकार ने चलाई जो कि रीजनल कनेक्टिविटी देगी। जहाँ पर रोड नहीं बन सकती, टोपोग्राफी ख़राब है या फिर, अ, बहुत कॉम्प्लेक्स है, तो उस जगह पर आप एयरप्लेन के जरिए सुविधा उपलब्ध कराइए। एयर ट्रैवल के जरिए affordable, economically viable and profitable routes जो हैं वो आप उपलब्ध करा सकते हैं। तो ये चीज़ें मिलेंगी। फिर मल्टीमोडल कनेक्टिविटी प्रोवाइड करा सकते हैं, जो कि गति शक्ति प्रोग्राम के अंदर में भी प्रोवाइड करा रहे हैं। मतलब एक ही जगह पे से आप एयर की सुविधा भी दीजिए, वहीं से ही आप रोड की सुविधा भी दीजिए, वहीं से ही वाटरवेज की सुविधा भी यहाँ पर दीजिए। ओके, सी प्लेन सर्विसेज भी यहाँ पर शुरू की जा रही हैं। तो ये सब जो है वो बूस्ट देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद तीसरा ए आ जाता है एकोमोडेशन, यानी कि including boarding and lodging facility for tourist to stay at the destination. Destination पर एक दिन के लिए आ रहे हैं कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आप रुकने के पर्पज़ से आ रहे हैं तो आपके लिए होटल्स वगैरह, रेस्टोरेंट्स वगैरह वहाँ पर होने चाहिए। तो वो सब चीज़ें आपकी एकोमोडेशन के अंदर में यहाँ पर आ जाती हैं। तो रूरल एरिया के अंदर जो है वो ये चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाएंगी।
बाकी ये सब चीज़ें यहाँ पर आपको मिलेंगी। इसके बाद अगर आप देखो तो एन जी ओज़ हैं या फिर पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, इनका भी अच्छा जो है वो रोल यहाँ पर रहता है। इसके अलावा इंटरनेशनली भी मदद ले रहे हैं यू एन डी पी वगैरह से, जो कि विलेज टूरिज्म कमेटीज़ के द्वारा, अ, डेब-, अ, जो रूरल टूरिज्म है उसका डेवलपमेंट करेंगी और वहाँ पर एकोमोडेशन इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डेवलप किया जाएगा। जैसे कोई विलेज है, ट्राइबल विलेज, उसका नाम दिया गया है यहाँ पर पुरुषवाड़ी, ये वेस्टर्न घाट्स में यहाँ पर पड़ता है और अकोले डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र के अंदर में। ओके, एनजीओ ने इसको यहाँ पर एडोप्ट किया और उसको पूरी तरीके से डेवलप कर दिया। उसने वहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको फैसिलिटेट किया, फेस्टिवल्स वगैरह सेलिब्रेट करते हैं और लोगों को अट्रैक्ट करने का काम यहाँ पर करते हैं। तो ये कंक्लूजन यहाँ पर आ जाता है। भाई पूरा जो आर्टिकल था वो कंसेप्चुअल आर्टिकल था, ये हमने आपको जो है वो क्लियर कर दिया, इससे ज़्यादा आपको जानने की जरूरत नहीं है। टूरिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर पर आ जाए क्वेश्चन, नेशनल टूरिज्म पॉलिसी पर आ जाए, आपको ध्यान में रखना है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। उसके अलावा an evolution cum impact study भी यहाँ पर की गई है रूरल टूरिज्म के ऊपर मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा, और कंडक्ट की गई by A C Nielsen O R G मार्ग। इन्होंने यहाँ पर इसको किया, पता नहीं कोई कंपनी है ये क्या है, नाम भी याद रखने की जरूरत नहीं, मैंने गलत ही पढ़ दिया इसको। और इन्होंने यहाँ पर यह बताया कि जितने भी प्रोजेक्ट इवेल्युएट किए गए उसमें से 31% ऑलमोस्ट उसमें कुछ ना कुछ फेलियर जो है वो यहाँ पर देखने के लिए मिल रहे हैं। ओके, तो हाँ भाई चुनौतियाँ तो सभी चीज़ों में रहेंगी, लेकिन इनको बेहतर करने की ज़रूरत है और सभी स्टेक होल्डर्स की मदद लेने की भी ज़रूरत है। स्टेक होल्डर्स मतलब different ministries, industries, NGO, host communities participation, rural, अ, जो लोग हो सकते हैं उनकी मदद ले सकते हैं। तो ये सब चीज़ें ज़रूरत है। हमने देख लिया कि मास टूरिज्म, मास टूरिज्म किस तरीके से यहाँ पर बढ़ा और कैसे जो है वो आप ग्रांड टूर से लेकर के पहुँचे किस चीज़ पर, अ, जिसको कहते हैं आप बेसिकली पहले तो आप ग्रांड टूर से मास टूरिज्म पर पहुंचे और फिर मास टूरिज्म से आप जो है वो अल्टरनेटिव टूरिज्म पर पहुंचे। आगे चलते हैं, अगले आर्टिकल को देखते हैं, reviving tourism post COVID nineteen pandemic. तो वैसे काफ़ी चीज़ें देख चुके हैं, अ, इसको आपको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं, क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, बट फिर भी कुछ लोगों के डाउट रह जाते हैं तो उसको देख लेते हैं। भाई इंडिया की ब्रेथ है, लेंथ है, वो सब आपको पता है कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है। ओके, तो ये सब इंट्रोडक्शन कई सारे देख भी लिए हैं। U N W T O का डाटा भी देख चुके हैं, इंटरनेशनल अराइवल कितने आ रहे हैं, इंडिया से कितने जा रहे हैं। 2019 का डाटा याद रखो, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, क्योंकि ये लगातार डाटा उपलब्ध नहीं होता इतना सारा। उसके साथ साथ वर्ल्ड बैंक कुछ और कह रहा है कि एक्सपोर्ट रिवेन्यू कितना हो रहा है, नॉट इंपॉर्टेंट, जानने की जरूरत नहीं है। ओके, ऐसे ही world travel and tourism council है, उन्होंने बताया कि ग्लोबल इकोनॉमी जो है, अ, वो आपकी किस तरीके से बढ़ रही है टूरिज्म की वजह से। ओके, लगभग 10% कंट्रीब्यूट कर रही है जीडीपी वगैरह के अंदर। इन इंडिया एलोन इतनी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जॉब्स जो हैं वो यहाँ पर क्रिएट हुई हैं और सेक्टर को जो है वो ओवरऑल, अ, अ, जो लॉसेज भी यहाँ पर कुछ ना कुछ देखने के लिए मिलते रहते हैं। ओके, तो ये सब चीज़ें यहाँ पर हैं। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए कुछ, अ, जो कह सकते हैं कि इनिशिएटिव वगैरह दिए गए हों जो हमारे काम के हों तो उनको देख लेते हैं, बाकी आर्टिकल को इग्नोर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक स्टडी की गई 2021 में जिसने रिकमेंड किया कि रेस्पॉन्ड नाम की एक अप्रोच अपनानी चाहिए। रेस्पॉन्ड है restart travel, establish protocol, simulate demand, promote coordination and operationalise the new normal, nurturing new option and develop digital solution. Covid nineteen pandemic के बाद ये अप्रोच अगर आप अपनाएंगे तो काम हो जाएगा। अब कुछ बच्चे इसकी फुल फॉर्म यहाँ रटने के लिए बैठ जाएंगे, भाई और भी चीज़ें हैं उनको भी देख लो, ठीक है। ये फुल फॉर्म रटने के लिए बैठ गए तो इसमें ही दो घंटे में रटी जाएगी, लेकिन हाँ आप इतना तो लिख ही सकते हो कि 2021 की एक रिपोर्ट के हिसाब से कोविड नाइन्टीन से रिवाइवल के लिए रेस्पॉन्ड अप्रोच को अपनाया गया है। और अपनी तरफ से आर का, ई का, एस का मतलब मत ढूंढो, सिर्फ इतना लिख दो कि हाँ भाई करेंगे क्या। भाई सिंपल सी बात है, पोस्ट कोविड रिवाइवल करना है तो रेस्पॉन्ड अप्रोच के जरिए पोस्ट कोविड रिवाइवल करेंगे, ट्रैवल फैसिलिटी उपलब्ध कराएंगे वगैरह वगैरह। आपको ढूंढने की जरूरत नहीं कि आर से क्या लिखा हुआ था वहाँ पर, रीस्टार्ट ट्रैवल। अरे भाई बात क्या है रीस्टार्ट ट्रैवल का, ट्रैवल को रिवाइव करना है ना, तो बस ये आपके दिमाग में आ जाना चाहिए और बस लिख दो उसको। ये तरीके होते हैं, हर चीज़ रटने की ज़रूरत नहीं है और ना ही ये रटी जाएगी। रटने की कोशिश करोगे तो दिमाग फट जाएगा। खैर ये सब चीज़ें हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कुछ और नए इनिशिएटिव और प्रोग्राम्स के साथ आई है जिससे टूरिज्म इंडस्ट्री को बढ़ाया जा सकता है। और इसी के साथ यूनियन बजट 2022-23 में फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने 2400 करोड़ रुपए मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म को दिए, और जो कि पिछले साल से लगभग 18% ज़्यादा थे। खैर ये सब जानने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा बजट के अंदर स्वदेश दर्शन के लिए भी 1181 करोड़ यहाँ पर दिए गए, जिसमें सर्किट बेस्ड अप्रोच है। नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए अलग दिए गए, टूरिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पैसा अलग दिया गया, और प्रसाद स्कीम के लिए इतने पैसे यहाँ पर दिए गए। इसी के साथ साथ emergency credit line guarantee scheme भी यहाँ पर शुरू की गई, जिसको बेसिकली मार्च 2023 तक जो है वो यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। जितने भी कोविड नाइन्टीन अफेक्टेड सेक्टर हैं, specially tourism is also a COVID nineteen affected sector, तो उनके लिए ये जो स्कीम है वो हेल्प करेगी। और लोन यहाँ पर उपलब्ध कराया जाएगा कोलेट्रल फ्री वगैरह, और उसके लिए क्रेडिट गारंटी जो है वो इस स्कीम के अंदर से पूरी की जाएगी। तो ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए। फिर टूरिस्ट के लिए ई वीज़ा फैसिलिटी जो है वो उपलब्ध करा रहे हैं कोविड नाइन्टीन के बाद। देखो अपना देश कार्यक्रम भी 2020 में शुरू किया गया था, आत्मनिर्भर भी यहाँ पर इस तरीके से शुरू किया गया था। ये सब चीज़ें आपकी मदद करेंगी पोस्ट कोविड रिवाइवल के अंदर। Ministry of tourism and quality control of India design an innovative programme called assessment, oh sorry, system for assessment awareness and training for hospitality industry, that is called Saathi initiative, S A A T H I. ये बहुत लो लेवल के इनिशिएटिव होते हैं, खैर थोड़ा बहुत तो पता होना चाहिए, वरना लिखोगे क्या। ओके, तो 2020 में शुरू किया गया जिससे पॉलिसीज़ और स्टैंडर्ड्स को ऑपरेशनलाइज किया जा सके, साथ ही साथ रेस्टोरेंट, होटल और या अदर एस्टेब्लिशमेंट हैं वो बढ़िया की जा सके। तो उसके लिए आपकी नेशनल टूरिज्म टास्क फोर्स जो है वो भी मिनिस्ट्री ने फाउंड यहाँ पर की, और नेशनल टूरिज्म पॉलिसी का ड्राफ्ट स्टेज भी पड़ा हुआ है जिसके अंदर हम पोस्ट कोविड रिवाइवल की बात भी करते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। भाई मैं कम से कम आपको 8 से 10 इनिशिएटिव बता चुका हूँ पोस्ट कोविड रिवाइवल के क्या होंगे। मैगजीन को ध्यान से सुन रहे हो ना तो अब तक तो रट भी गए होंगे।
ओके, तो ये सब चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी। इसके बाद अगर आप देखो तो twenty four by seven toll free tourist information helpline भी शुरू की है। जस्ट इतना सा पॉइंट आपको ध्यान रखना है और कहीं लास्ट में जाकर के लिखना, पहले ही मत लिख देना इसको। ओके, उसके अलावा स्पेशल ट्रेन्स चलाई जा रही हैं, टूरिस्ट सर्किट्स वगैरह आपने देख लिया, लाइक बुद्धिस्ट सर्किट है, रामायण ट्रेल्स हैं, ये सब हाल ही में शुरू की गई। ओके, ये सब चल रहा है। पेंडेमिक के बाद नीति आयोग ने भी इसको ट्रांसफॉर्म करने की बात कही है। ओके, और ये सब चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाएंगी, बाकी कुछ ज़्यादा जानने की ज़रूरत इसमें नहीं पड़ेगी। और डिजिटल, अ, जो सिस्टम है उसको भी बढ़ा रहे हैं। टूरिस्ट डेस्टिनेशन के आसपास जो इत-, जितनी भी जगह हैं वहाँ पर डिजिटल ट्रांजैक्शंस को बढ़ाया जा रहा है, क्योंकि टूरिस्ट जो भी आएंगे वो फिजिकल करेंसी रखने से ज़्यादा प्रीफर करेंगे कि डिजिटल ट्रांजैक्शन यहाँ पर किया जाए। तो ये सब चीज़ें हैं। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन है, वो डिजी यात्रा है या फिर उड़े देश का आम नागरिक है, उसके ज़रिए भी ये काम कर रहे हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स जो हैं वो यहाँ पर ध्यान में रखो। इसके बाद मैंने आपको बताया कि एक स्कीम चलती थी दैट इज़ कॉल्ड प्रोडक्ट या infrastructure development for destination and circuit. ये स्कीम चलती थी लेकिन अब ये नहीं चलती। ओके, तो <clears throat> ये सब कुछ पॉइंट्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। एन जी ओज़ वगैरह भी मदद कर रहे हैं, यू एन डी पी मदद कर रहा है। ओके, ये भी हमने डिस्कस कर लिया। और इसके अलावा अगर आप देखो तो कोई पॉइंट यहाँ पर काम के नहीं निकलते जो ना पड़े हों। ऑलराइट, ये सब चीज़ें हैं। तो ये है फिर एम ओ यू वगैरह साइन है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म, UNEP और ये responsible tourism society of India के बीच सस्टेनेबल इनिशिएटिव लेंगे टूरिज्म सेक्टर के अंदर। जस्ट दो पॉइंट्स यहाँ पर आपको ये भी याद रख लेने हैं, वैसे याद रखने की भी ज़रूरत नहीं है, काफ़ी चीज़ें पढ़ चुके हैं। 150 वर्ड का ऐसे पूछा जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा 200 वर्ड का पूछा जा सकता है, इससे ज़्यादा के चांसेस नहीं बनते। तो ये इस तरीके से आपको मैगजीन ख़त्म करनी थी। कई सारे टॉपिक्स बार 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 जो है वो रिपीट किए गए, तो रिपीट करने वाले जो टॉपिक्स हैं हमने उनको छोड़ा, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है कि आप क्या पढ़ रहे हैं और क्या नहीं पढ़ रहे। तो मेंस के पर्सपेक्टिव से इतना काम का निकलता है, क्योंकि टूरिज्म के ऊपर क्वेश्चन पूछने के चांसेस कम हैं और कम में भी पूछा गया तो एक क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, सारे क्वेश्चन इसके ऊपर नहीं पूछे जाएंगे। ओके, तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ मैगजीन खत्म होती है। अगर पसंद आई तो आप इसको शेयर कर दो, ओके, और सब्सक्राइब वगैरह कर लेना। और thanks for watching, take care.